मिस्मिल्ला है रह्माने जाही अससलाम अलेकूं जी तो प्यारे साथ हो आज हम आपकी एड़ने हादिर हैं ब्लैक थंडर के छोते हिस्से के साथ जिसका नाम है लोगासा मिशन इस विशन की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बताती चलू कि यह ब्लैक थंडर सीरिस का चोता हिस्सा है एक तवील सिलसला है जिसके पहले सिल्से हम बयान कर चुके हैं आप लोगों के साथ जब कि चोता हिस्सा हम आपके साथ शियर करने जा रहे हैं कहने की जरूरत तो लेकिन आप सब जानती ही होंगे कि चोता हिस्सा भी पहले तीन हिस्सों की तरहां बेहत दिल्चस्पी तो चलिए इसी की साथ दिल्चस्पी को हतम करते हुए नावल की शुरुआत करते हैं इम्रान की स्पोर्स का शेहर के कदीम महले की तंग सी गली में आइस्ता आइस्ता चलती हुई आगे बड़ी जा रही थी गली से गुजरने वाले लोग हैरे से कभी इमरान को और कभी उसकी कार को देखते और फिर साइड से होकर आगे निकल जाते गली आगे जाकर जहां मोड काटी थी वहां एक बड़ी सी चोकनमा जगा थी इमरान कार एक तरफ रोके और फिर वो दर्वादा खोल कर नीचे उतर आया उसने साइड सीट पर पड़ा हुआ बड़ा से शापिंग बैग उठाया और तेजी से आगे बढ़ गया उस गली के अंदर एक और तंग गली थी जिसके दरम्यान में नाली थी जिसके घरों से निकलने वाली नालिया उस दरम्यानी नाली में जाकर मिल जाती थी इसलिए गली में हर तरफ बस नालिया ही नालिया नजर आती थी एक पुरानी से दर्वादे पर जाकर इमरान रुग गया उसने हाथ उठा कर दर्वादे की कुंडी बजाए दर्वादे पर एक साल होर्दा और इंताई पुरानी सी लोहे की नीम प्लेट कीलों से जुड़ी हुई थी जिस पर मिटे मिटे हरुफ में मास्टर फेरोज दीन लिखा हुआ था कौन है अंदर से एक निस्वनी आवाद सुनाई दी लहजा बता रहा था कि वो कोई बज़ूर गोड़त है मास्टर सहाब घर पर हैं? इमरान ने उन्ची आवाज में पूछा मास्टर सहाब तो बेमार हैं? आप कोन है? अंदर से चोंकर पूछा गया मेरा नाम अली इमरान है आप पर्दा कर ले मैं मास्टर सहाब से मिल लूँगा इमरान ने कहा अच्छा? अंदर से कहा गया थोड़ी दिर बाद एक चोटी से बच्चे ने आकर दर्वाजा खोला उस बच्चे के कपड़े पुराने थे आईए जनाब बच्चे ने कद्रे सहमे हुए लहजे में कहा और एक तरफ हट गया इमरान मकान के अंदर दाहल हुआ चोटे और तंग से सहन को क्रास करता हुआ वो एक कमरे में दाहल हुआ तो सामने एक चार पाई पर एक बुरा सा आदमी बैठा हुआ था उसकी आंखों पर मोटे शीचों की एनक थी ओ इमरान बेटे तुम उस बुरे आदमी ने बुरी तरह चोंग कर कहा फिर उटने की कोशिश की बैठे रहें बैठे रहें मास्टर जी इमरान ने जल्दी से आगे बढ़कर उसे बिठाने की कोशिश करते हुए कहा पिर साथ पढ़ी हुई एक उरसी घसीट कर उस पर बैठ किया तुम्हें मेरे घर का पता कैसे चला मास्टर दीन ने मुस्कुराते हुए कहा और इमरान ने तफसील बता दी अब मास्टर फेरोज दीन के पास काम जरा कम माता था इमरान आम तोर पर कपड़े सुलिमान के हाथ सिलने के लिए भिजवा देता और हुध, उसे कई कई साल जाने की फुरसत ना मिलती थी लेकिन आज उसे हयाल आ गया तो वो हुधी बाजार से चार सूठ अरीद कर मास्टर जी की दुकान पर गया दुकान बं थी असलिए वो उनके घर आ गया लेकिन घर और मास्टर जी की हालत दे कर उसका दिल कुरड़ा था उसे अच्छी तरह मालूम था कि मास्टर फेरोजी नित्हाई हुद्दार आदमी है इसलिए किसी किसम के इमदाद लेना उनकी हुद्दारी के हिलाफ था तुम कपड़े ले आए होगे लेकिन बेटे बारहाल तुम देख रहे हो नाजाने मैं कब काम करने के काबिल हो सकूँगा और ये भी मालूम नहीं के हो भी सकूँगा या पिर नहीं इसलिए कपड़े किसी और को दे दो तुम्हें जल्द ही मिल जाएगे मास्टर फेरोजी ने बड़े सी शापिंग बैक की तरफ देखते हुए कहा उनके लहजे में बेबसी और बेचारगी का अंसर नुमाया था अरे मास्टर जी आपके हाथ का सिला हुआ कपड़ा ही मुझे लुस्ट देता है इसलिए कपड़े भी आपने ही सीने है आप ऐसा करें कि उन्हें उठें और मेरे साथ चलें मेरा एक दोस्ट है वो बहुत स्याना डाक्टर है मैं उससे आपका इलाज कराता हूँ इम्डार ने मुस्कुराते हुए कहा अरे नहीं बेटे हम गरीब लोग है बड़े डाक्टरों की फीस और दवाओं का हर्चा कहां अधा कर सकते है किसमत में सेहत हुई तो मुहली की डाक्टर की दवा से ही आराम आ जाएगा वरना जो मिकदार में है पूरा होगा मास्टर जी ने इन कार में सरह लाते हुए कहा मास्टर जी मैंने कहा कि वो मेरा दोस्त है और फिर उसे हकूमत हास तोर पर उसलिए बड़ी तनहा देती है कि वो दूसरों से फीस ना ले आप उठें, मेरी कार बहर खड़ी है मैं आपको ले जाता हूँ, एक पैसा भी हर्च ना होगा और आप जवान घोड़ी की तरह सिहत मन्द हो जाएंगे चले उठें, इम्रान ने कहा मगर बेटे, मास्टर जी ने हिचक चाते हुए कहा अरे उठें तो सही, मैं भी अक्रम की तरह आपका बेटा हूँ इम्रान ने दाई हलूस भरे लहजे में कहा और बाजू से बकर कर मास्टर को उठा कर खड़े होने में उनकी मदद की अक्रम का नाम तुनकर मास्टर के आंके बहर आई इम्रान ने बाजू से बकरे सहारा देता हुआ कमरे से बाहर लाया फिर इसी तरह वो उन्हें मकान से बाहर लाकर गली में से गुजरता हुआ कार्ज की साइड सीट पर बिठा दिया मास्टर जी इतना से चलने से ही बुरी तरह हाम पने और खांसने लगे थे आप बैठें मैं वो कपड़े ले आओं फिर जब आप सिहत मन्द हो जाएंगे तो दुकान पर ला दूँगा इमरान ने कहा और तेजी से वापिस मास्टर फैरोज दीन के घर की तरफ बढ़ गया उसन दर्वाजे की कुंडी बजाई कौन है अंदर से वही बूरी और लरस्ती हुई आवाज सुनाई दी मास्टर नी जी मैं इमरान हूँ मेरा कपड़ों वाला एट थैला कमरे में रह गया है वो दे दे और फिक्रिंट ना करे मास्टर जी बिलकुल से हैतियाब होकर जल्दी वापिस आ जाएंगे इमरान ने कहा तुम तुम कितने हमदर्द हो बेटे काश मेरा अपना बेटा भी ऐसा होता अंदर से रुदे हुए लहजे में कहा गया और फिर हामोशी चागई इमरान ने कोट की अंदर उनी जेव से बड़े नोटों के गड़ी निकाल कर उसे हाथ में ले लिया थोड़ी दिर बाद दर्वाजा खुला और एक बुरी औरत ने हाथ बाहर निकाल कर थैला उसकी तरफ बढ़ाया इमरान ने थैला ले लिया अमा जी ये थोड़ी सी रकम है ये रख ले जब मास्टर जी सिहत मन्द हो जाएंगे तो मैं उनसे कपड़े सिल्वा कर इसे कटवा लूँगा लेकिन आपने मास्टर जी को नहीं बतलाना वो नाराज हो जाएंगे इमरान ने नोटों के गड़ी वला हाथ दर्वादे के अंदर की तरफ बढ़ाते हुए कहा मम मम अगर बेटे ये तो बड़ी रकम है ये तो बड़ी रकम है बुड़ी औरत के हैरत भरी आवास सुनाए दे गड़ी उसने ले ली थी ज्यादा नहीं आप ये रख ले और हू इसे बाहर निकलाना चाहता था गली से बाहर आकर इमरान ने कार का दर्वादा खुला कपरों का थेला उगभी सीट पर फैंका और फिर दर्वादा बंद करके उसने कार को बैक करना शुरू कर दिया मास्टर फैरोस दीनब सीट से सर टिकाय आंखे बंके बैठे हुए थे उनके चेहरे पर गहरी परिशानी के आसार नुमाया थे मैंने सालाई का हर्चा मास्टर जी जी को दे दिया है इसलिए अब आपको ये सूट मुफ्क दीने पड़ेंगे इमरान ने कार बैक करके उसे गली में आगे बढ़ाते हुए कहा हर्चा दे दिया है अरे कितने बैसे दिये हैं मास्टर जी ने चोंग कर पूछा बस दे दिये हैं आप उसे छोड़ें इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और मास्टर जी का चेहरा के लुठा वो शायद इसी हायाल से परिशान हो रहे थे कि घर में हर्चा नहीं है इसलिए उनके पीछ उनकी बीवी क्या करेग लेकिन हर्चा मिल जाने का सुनकर उनकी सारी परिशानी दूर हो गए मुझे बताओ तो सही कितना दिया है हर्चा मास्टर जी ने मुस्कुराते हो पूछा ज्यादा नहीं सिर्फ एक लाक रुपे दिये हैं इमरान ने कहा और मास्टर जी इस तरह उचले कि उनका सर विंड स्क्रीन से टकराते टकराते बचा अरे क्या हुआ मास्टर जी इमरान ने चोंग कर पूछा लाक लाक कहा है क्या तुमने क्या मतलब क्या ये सलाई की रकम है वो तो चंद सो रुपे बनती है मास्टर जी ने हैर्ट की शिद्द से हकलाते हुए कहा अरे मास्टर जी ये दोर में हैं आप अब तो हजारों रुपे के एक सूट की सलाई ले ले लेते हैं बाजार में ने तो एक और फैसला कर लिया कि आपके से हत्याब होने पर मैं में मार्कीट में ट्रेलरिंग के एक और शांदार दुकान बनाओंगा उसके इंचार जाप होंगे मुनाफ़ा अधा अधा फिर लोगों को पता चलेगा कि सलाई किसें कहते हैं इम्रान कीकार को बुखता लगंपर मोरते हुए कहा नहीं इम्रान बेटे ये ना जाओ मनाफा हो रही है ये ना जायद मनाफा हो रही है ये तो दूसरे को लूटना हुआ नहीं ऐसा नहीं हो सकता ये सरासर ज्यागती है मास्टर फैरोस दीन ने सहत थजाज करते हुए कहा मास्टर जी आप लोग लुटने पर हुश होते हैं मेरे एक वाकिफार कार हैं वो होमिपेथ डाक्टर है वो बता रहे थे कि जब उन्होंने दुकान खोली और पहला मरीज आया तो उन्होंने उसे दवा दी और उससे एक रुप्या लिया उस मरीज ने बड़े हकारत आमेज अंदाज में हंकारा उभरते हुए डाक्टर सहाब के सामने उनकी दी हुई पुडियां खोलकर नाली में बहाई और गिये कहकर चला गया कि एक रुपे की दवाई से क्या हाक करा मिलेगा और डाक्टर सहाब उस मरीज का मूँ देखते रह गए हाला के बकौल उनके उन्होंने सो फीसद मुनाफ़ा लिया था सारी दवाई पचास पैसे कीमत ये थे और उन्होंने एक रुप्या लिया बस इस रोज से डाक्टर सहाब को सबख मिल गया कि मरीज दवा की हासित नहीं देखते कीमत देकर अंदाजा लगाते हैं शरांची अब वो अब एक रुपे की दवा की कीमत पचास रुपे लेते हैं और अब उनके मरीज भी खुश हैं और डाक्टर सहाब की दुकान भी मरीजों से भरी रहती है इमरान ने मस्कुराते हुए कहा और मास्टर फैरोज दीन हस पड़े बात तो ठीक है बेटी लेकिन जमीर इसकदर लूट को बरदाश नहीं करता ये जल्म है मास्टर फैरोज दीन ने कहा वाकिए बर्दाश नहीं कर सकता मासर जी लेकिन इसका जिसका जमीर जिन्दा हो मगर अब क्या किया जाए लोगों का रोजान ही ऐसा हो गया है कि मासर फैरोज दिन बहतरीन सलाई के बावजूद अगर 200 रुपे सलाई लेगा तो सलाई काम की ना होगी बलके समझो कि सूड का ही सत्या नास हो गया कि 2000 रुपे का कपड़ा और 200 रुपे सलाई लेकिन शानदार दुकान में बैठा हुआ एक अनारी कारीगर जिब सलाई का सत्या नास माल देगा एक कालर और दूसरे कालर में जमीन नास मान का फर्क होगा मगर वो सलाई होगी 1500 रुपे तो फिर वही सलाई मशीन फैशन के मताबक और शानदार होगी इमरान ने कहा तुम ठीक कहते हो बेटे लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं कि अगर लोग बेवकूफ हैं तो उन्हें और ज्यादा बेवकूफ बनाया जाए और अपनी कमाई को नाजायस कर दिया जाए मास्टर फैरोज दीन ने कहा मास्टर जीर साहब दिल लोगों ने इसका दूसरा तरीका एहत्यार कर लिया है जो लोग कीमत दे कर क्वाल्टी का अंताजा लगाते हैं उनसे रकम ले ली जाती है और जो रकम जायज मुनाफ़ा से ज्यादा होती है वो किसी फलाही इदारे को भिजवा दी जाती है इस तरहां जमीर भी हुश और गाहक भी हुश अरे हाँ ये ठीक है वाकि इस तरहां फलाही काम भी आगे बढ़ते है वरना ये लोग जो दो रुपे की चीज़ दो हजार में हरीद कर ले जाते है उनसे अगर किसी गरीब की इमदात कर कहा जाए तो दस रुपे देने पर भी इस तरहां नागभू चढ़ाते हैं जैसे उनकी दोलत लुट रही हो मास्टर फेरोज दीन ने सरहलाते हुए कहा इमरान ने कार स्पेशल सेर्विस्स हस्पिताल की कंपाउंड गेर में मोरी और फिर पोर्च में जाकर रोग दी मास्टर फेरोज दीन को कार से उतार कर वो अंदर ले गया चन्द लम्हों बाद वो डाक्टर सिदीकी के दफ्तर में मुझूद थे डाक्टर सिदीकी के दफ्तर में मुझूद ना थे इसलिए इमरान ने मास्टर फेरोज दीन को एक तरफ कुरसी पर बिठाया औरो दूसरी चरफ बैठ गया चंद लम्हों बाद डाक्टर सिदीगी कमरे में दाहल हुए अरे इमरान सहाब आप हैरियत है? डाक्टर सिदीगी ने इस तरह अचाना कि अमरान को अपने दफ्तर में देखकर कदरे परेशान लहजे में कहा जब भी कोई डाक्टर पूछता है हैरियत तो मुझे हकीकता हसी आजाती है आप उट सोचें कि डाक्टर और हैरियत दो متदाद Чीज hai जहां हैरियत हो वहाँ डाक्टर का क्या काम? और जहाँ डाक्टर हो वहाँ बेचारी हैरियत कैसे दाहिल हो सकती है? इम्रान ने मुस्कुराते हुए कहा और डाक्टर सिदीकी खिल खिला कर हस पड़े उसी लम्हें उनकी नजरें एक तरफ कुरसी पर बैटे मास्टर फेरोजीन पर पड़ीन तो वो चोंग पड़े ये मेरे अंकल है डाक्टर मास्टर फेरोजीन उनका नाम है उन्हें सीने में दर्द और खांसी है मैं चाहता हूँ कि आप उनका इलाज करें और उन्हें इस तरह जवान और सिहत मन बना दे जिस तरह ये आज़ से तीस वर्स पहले थे इम्रान ने मुस्कुराते हुए कहा अरे अच्छा ठीक है आईए मास्टर जी मेरे साथ मैं आपका चेक अप करूँ डाक्टर सिदीकी ने सर हिलाते हुए कहा फिर इम्रान उन्हें सहारा देकर चेक अप रूम में ले गया उसके बाद डाक्टर सिदीकी ने में मुकमल चेक अप शुरू कर दिया इम्रान वापिस डाक्टर सिदीकी के दफतर में आ कर बैठ गया क्या पोजिशन है डाक्टर अंकल फेरोज की इम्रान ने कदरे परेशान लहज़े में कहा बेमारी काफ़े बढ़ चुकी है लेकिन बारहाल अभी वक्त है इसे कंट्रोल किया जा सकता है अरे तुम फिक्रन ना करो दो हफ़ते के अंदर ये बिलकुल ठीक हो जाएंगे लेकिन डाक्टर सिदीकी ने अपनी महसूस कुर्सी पर बैठते हुए कहा मैं आपकी लेकिन को समझता हूँ आपका मतलब यही है कि ये हसूसी हस्पटाल है और यहां चीफ के हुकम के बगर किसी गैर आदमें को ट्रीटमेंट नहीं दी जा सकती इम्रान ने मुस्कुराते हुए कहा हाँ ऐसा करते हैं कि मैं मास्टर फेरोज दीन को अपनी रहाषगा पर मुन्तगिल कर देता हूँ मैं जाती हस्यत से उनका इलाज करूँगा डाक्टर सिदीकी ने शायद मसले का हल लिकालते हुए कहा अरे ये बात नहीं मैं अभी चीफ से बात करता हूँ अगर मेरे अंकल का जहां अलाज नहीं हो सकता लो भी जहां किसी का भी अलाज ना होगा इम्रान ने कहा और मेज़ पर पड़े टेलीफोन का रिसीवर उठा कर उसने तेजी से दानिश मंजल के नमबर डायल करने शुरू कर दिये चुकि दाक्टर सिदीके को ये नमबर मालूम थे इसलिए उन से चुपाने का सवाल ही पैदा ना होता था राप्ता काईम होते कि दूसरी तरफ से मखसूस आवाज सुनाई दी जनाब अली इम्रान बोल रहा हूँ अरे मेरा मतलब ये है कि मैं तो अली इम्रान हूँ आपके लिए मैंने लफ जनाब इस्तमाल किया है कहीं आप ये ना समझने कि मैंने अपने आपको जनाब अली इम्रान कहा है इम्रान ने कहा हो डाक्टर सिदीके मस्कुराते हैं वे इम्रान को देखने लगे वो जानते थे कि चीफ के साथ अगर दुनिया भन में कोई शक्त बे तकल्फी से बात कर सकता है तो वो यही इमरान है वरना किसी और की तो जुरत ही ना थी कि वो इस किसम की बात तो एक जिर्फ उन्ची आवाद में बात भी कर सके फजूल बातें मत करो क्यों काल की है दूसरी जिर्फ से एकस्टू ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा अच्छा तो आपको जनाब कहना फजूल बात है तो ऐसे ही सही ये फजूल लकब में हुद्ध एहत्यार कर लेता हूँ हां तो जनाब अली इमरान बोल रहा हूँ इमरान ने कहा और डाक्टर सिदीगी ने बेहत्यार मुपर हाथ रख लिया उन्हें चायद हसी जब्द करना मुश्किल हो रहा था मकसद की बात की जा करो वरना एक्स्ट्रो ने इसकदर सफ लहजे में कहा कि पास बेटे वे डाक्टर सिदीगी बेहत्यार काम पुठे मेरे अंकल है मास्टर फेरोज दीन बेहत्रीन टेलर मास्टर है वो बेमार हैं गोरी बात्मी हैं होद इतना महंगा इलाज नहीं करा सकते इसलिए मैंने सोचा कि आप हा महां डाक्टर सिदीगी और उनके अमले को इतनी लंबी लंबी तन्हाहें देते हैं क्यों ना अंकल मास्टर फेरोज दीन का इलाज डाक्टर सिदीगी से कराया जाए वगर डाक्टर साहब हैं कि मानते ही नहीं कहते हैं यह हसूसी हस्पिताल है और यहां सिर्फ हास लोगों का इलाज हो सकता है मैंनों नहीं लाग समझाया कि मासर फैरोज दीन बेहतरी इंकारिगर है इसलिए ये भी आदमी है और फिर इस मुलके शहरी है जिनके टेक्सों से इस हस्वताल का हर्च चल रहा है इसलिए वो आम आदमी नहीं लेकिन डाक्टर साहब मानते ही नहीं आप ही नहीं समझाये इमरान ने इस बार संडीदा लहजे में कहा डाक्टर सिदीकी से बात कराओ एक्सों ने इसी तरह संडीदा लहजे में कहा और इमरान ने मस्कुराते हैं रसीवर डाक्टर सिदीगी की और बढ़ा दिया ये सर डाक्टर सिदीगी बोल रहा हूँ डाक्टर सिदीगी ने इंतहाई मोदबाना लहजे में कहा डाक्टर सिदीगी इमरान सहाब को लिया आया है डाक्टर सदीखी ने एक तबील सांस लेते हुए रसीवर वापिस रेडल पर रखा ठीक है इमरान सहाब आप बेफिकर रहे हैं मास्टर फिरोज दिनका बहतरीन एलाज होगा डाक्टर सदीखी ने मुस्कुराते हुए कहा देखा एक ही धंकी में काम बन गया कमाल है जिनकी टेक्सों से हस्पताल चल रहा है वो तो हो गया आम आदमी और टेक्स लोगों से लेकर जो खुद बैठे होकम चलाते रहते हैं वो बन गया हालिस इमरान ने मुसरत भरे लहजे में कहा गोस ने बलेक जीरों की बास सुन ली थी लेकिन वो जाहिए यही कर रहा था जैसे उसे मालूम ना हो के चीफ ने क्या कहा है चीफ बहुत अजीम शक्सियत है इमरान तुम उनके अजमत का तस्वर भी नहीं कर सकते ये तो मुझे मालूम है बारहाल अब तुम बलकुल बेफिक्र होकर जाओ मास्टर फेरों जीम का इलाज अब मेरी जिम्मेदानी रही डाक्टर सिदीकी ने एक तवील सांस लेते हुए कहा ओके शुक्रिया मैं वक्तन फवक्तन पता करता रहूँगा इमरान ने कहा और उचकर खड़ा हुआ डाक्टर सिदीकी भी उठ़ और फिर इमरान डाक्टर से मुसाफिहा करके दफ्तर से बाहर निकलाया उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी कैप्टिन हमीड टांग पर टांग चड़ाया राम कुर्से में धंसा हुआ एक मैगजिन की तस्वीरियन देखने में महर था कि मुलाजिम अंदर दाहल हुआ उसके हाथ में फोन था करनल सहाब का फोन है मुलाजिम ने फोन मेज़ पर रखकर रिसीवर कैप्टिन हमीड की चरफ बढ़ाते हुए कहा अरे अच्छा कैप्टिन हमीड ने चोंकर कहा और रिसीवर मुलाजिम के हाथ से ले लिया जी फरमाईए मैं आपकी क्या हिदमत कर स रखता हूं कैप्टिन हमीड ने मुस्कुराते हुए कहा उसका लहजा बता रहा था कि उसका मूड हासा हुशकवार है इसका मतलब है कि मैगजीन में बड़ी जानदार तस्वीरे हैं दूसरी चरफ से करनल फरीदी की मुस्कुराती हुए आवाज सुनाई दी मैगजीन किस मैगजीन की बात कर रहे हैं आप कैप्टिन हमीड ने चोंग कर पूछा वही जो तुम्हारी हाथ में है और तुम उसमें इतने महव हो कि साथ वाले कमरे में घंटी बजने की आवादें भी तुम्हें सुनाई नहीं दी करनल फरीदी ने जवाब दिया मैं फजूल किसम की घंटियों पर कान नहीं धरा करता कैप्टिन हमीड ने मसूई उस से भरे लहजे में कहा जाहिर है जब तुम्हारे अपने कानों में तस्वीरें देखकर घंटियां बज रही होंगी तो तुम्हारे लिए फोन की घंटी तो फजूल ही हो जाएगी बारहाल मेगजिन अलमार करते हुए कहा और रसीवर रखकर वो उठा और बजाए मेगजिन अलमारी में रखने के उसने उसे मोड कर अपने कोट के अंदरूनी जेब में रखा फिर टेसे इस कदम उठा था पोर्च की तरफ बढ़ गया वो तुम्हा दफ्तर जाने के लिए बरवक्त तयार तो हुआ लेकिन फिर उसका मूड ना बना और वो मेगजिन लेकर वही बैठ गया लेकिन जाहिर है अब करनल फरीदी की काल आने के बाद उसका जाना जरूरी हो गया था थोड़ी देर बाद उसने काल दफ्तर की पार्किंग में रोकी और नीचे उतर कर कदम बढ़ा था वो अपने करनल फरीदी को अगर फील्ड में कोई काम ना हो तो वो बड़ी पाबंदी से दफ्तर आ बैठता था ये ब्लैक फोर्स का मरकजी दफ्तर था केप्टन हमीद ने परदा हटाया और अंदर दाहल हुआ करनल फरीदी अपनी मेर पर मुझूद था उसके सामने एक नक्षा करनल फरीदी ने मुस्कुराते हुए कहा कोठा क्या मतलब केप्टन हमीद ने घुसीले लहजे में कहा और मेज के साथ कुरसी घसीड कर बैठ गया ग्राइमर का मस्सला है कोठी मोनस के लिए और कोठा मुझुकर के लिए अब जो तुम अपने आपको महसूस करते हो वो बत करनल फरीदी ने तुर्की बातुर्की जवाब देते हुए कहा और केप्टन हमीद चर्मिदा से हसी हसकर रह गया जाहिर है अब वो कोठी पर इसरार कैसे कर सकता था तो फिर आप कोठी में क्यों रहते हैं आहर केप्टन हमीद को बात सूज ही गई ना महरमों से हिफादत तो करनी ही पड़ती है तो तुम्हारे साच मजबूरन रहना पड़ता है करनल फरीदी भला कब पीछे रहने वालों में से था और इस बार तो कैप्टन हमीद बे एहत्यार किलकिला कर हस पड़ा ये नक्षा सागा लेंड के शुमाल मश्रकी पहाड़ी इलाके का है इस इला हुआ था चनाजे पॉलीस को तो उसकी समझ ना आई और उन्होंने डिबिया मां कागर्स अपने आला हकाम को विजवा दी जहां से ये मेरे पास आप हूंची मैंने एक लिबार्टी से इस पत्थर को चेक कराया तो हैरत अंगेज इनकिशाफ हुआ कि ये पत्थर जमीनी न इस बार इंतहाई संडीदा लहजे में कहा दूसरे से आरे से लाया गया है क्या मतलब ये कैसे मालूम हो गया कैप्टन हमी ने बुरी तरहां चोंग कर पूछा इस पत्थर को हमारी लिबार्टी के साइज़ान तश्रीफ ना कर सके चनाचे उस एक्रीमिया की एक सता की तहकिकात की गईो और फिर हला में बेजे जाने वाले एक तहकिकाती सैयारे से मोसूल होने वाली एक तस्वीर सामने आ गई जिसमें इस जैसा पत्थर हला में तैरता हुआ नजर आ रहा था और सै critically ने उसका पास कैमरी ने उसकी तस्वीर भीजवा दी लेकिन जाहिर है हला में ऐसे हज़ारों नहीं तो लाकों अजसाम सद्यों से तैरते फिर रहे हैं इसलिए इस तस्वीर की एनलार्जमेंट की गई मगर उसे भी कोई फाइदा तो ना हुआ लेकिन अब यह हैरत अंगेज बास सामने आई है कि वो तस्वीर बिलकुल इस पत्थर की है जो सागा लेंड के शमाल मश्टकी पहाड़ी इलाके के रहने वाले एक आम से आदमे के कबजे से मिला है साइदानों ने इस पत्थर का तद्धिया करके ये रिपोर्ट भी दे कि इस पत्थर में मुझूद गेर अज़ी अंसर पर अगर मजीद तहकीकात की जाएं तो दुनिया की जराए मौसलात में हैरत अंगेज इनकलाब आ सकता है इस अंसर की प्रदाए तो पर जो हास्यत सामने आई है उसके मताबिक ये ठोस मादे को बर्की लहरों में तबदील करके जजब भी कर सकता है पिर उसे दुबारा ठोस मादे में तबदील भी कर सकता है क्योंकि ये पत्थर सागा लेंड से दस्याब हुआ है इसलिए इसका नाम भी सागा स्टोन रख दिया गया है इसका मतलब ये हुआ कि अगर सागा पर मुच्तमिल रसीवर और ट्रांस्मेंट स्टेशन दुनिया में बना दिया जाएं तो सामान, बहरी जहाजों, हवाई जहाजों या रेलवे और दूसरे जराय के मदद से एक जिगा से दूसरे जिगा भीजने की बज़ाए सागा के जरी पलक जपकने में दुनिया के किसी भी दूसरे गोने तक पहुंचाया जा सकता है। करिनल फरीदी ने तफसील बताते हुए कहा, अरे वा इंतहाई हैरत अंगेज, वाकि ये तो इनकलाब ही आ जाएगा। कैप्टेन हमीद ने आंखें भाड़ते हुए कहा, हाई इस प दूसरे पत्थर तलाश करने की कोशिश करें। चनाचे मैंने ब्लैक फोर्स के जरी जो तहकीकात कराई हैं, उसके मताबक वो आदमी जो एकसीडेंट में हलाक हुआ था और जिसके कब्जे से सागा स्टोन मिला था, वो एक पहारी कस्बे अमारक का रहने वाला था। वो अ पत्थर भेजा गया था, उसका नाम और पता शायद उसे दुबानी बताया गया था, इसलिए अब उसका पता नहीं चल रहा। उस स्याह का हुलिया बगारा मालुम किया गया है, तो इतना मालुम हुआ कि वो मुकामी आदमे ही था, कोई गैर मुल्की ना था। लेकिन वो स समझा गया था, कि वो कोई मखसूस कोड है, लेकिन पूरी दुनिया के कोड के माहिर भी उसे पढ़ने से कासिर रहे हैं, इसलिए वो अभी तक मिमा बना हुआ है, करनल फरीदी ने कहा, तो अब आप नक्षा सामने रखकर क्या कर रहे हैं, केप्टन हमीर ने तवील सांस ल पहारों में किस इलाके में गिर सकता है, अमारक साइंसी तोर पर ऐसे जोन में है, जहां कि आबो हवा में कुदरती मकनातीसे द्वाफर मिगदार में मुझूद है, और जो हला से आने वाले अच्साम को अपनी तरफ खेंच सकती है, लेकिन ये जोन काफी वसी है, इसलिए म इसमें मजईद हदबंदी कर रहा हूँ, और मेरी तहकीकात के मिदाविक अमारक से 6 किलो मीटर दूर ये पहाड़ी, इस मकनातीसे काम मरकज है, क्योंकि मिन जो तहकीकात कराई हैं, उसके मुदाविक इस पहाड़ी में बड़ी-बड़ी मकनातीसी चट्टानें भी पाई जाती हैं करनल फरीदी ने नक्षे में एक जगा पर उंगली रखते हुए कहा तो फिर इस इलाके में फोज भीज कर अच्छी तरह खंगाल लिया जाए इसमें क्या हरच है केप्टन हमीद ने कहा नहीं ये काम फोज का नहीं हमें हुच चेक करना पड़ेगा इंतहाई एहतियात का काम है मैंने नंबर 11 को हिदायात दे दी हैं ब्लैक फोर्स का एक ग्रूप वहां पहुँच चुका होगा नंबर 11 वहां बेस केम्प लगाएगा जरूरी साइंसी आलाग भी वहां पह चुठी हार्ड स्टोन करनल फरीदी ने रसीवर उठाकर तहको माना लहजे में कहा नंबर 11 बोल रहा हूं बॉस केम्प लगा दिया गया है और बाकी तमाम इंतजामात भी मुकमल हो चुके हैं नंबर 11 ने कहा ठीक है करनल फरीदी ने जवाब दिया और रसीवर रख दिया आउ चले हेलिकाप्टर में जाना होगा करनल फरीदी ने नक्षा बंद करके उसे जेब में डालते हुए कहा मैंने क्या करना है जाकर मुझसे इस किसम के फजूल काम नहीं होते कि एहमकों की तरह इधर उधर पहले हुए पत्थरों करहीं देखते रहो कैप्टन हमीद ने म बनाते हुए कहा ठीक है जैसे तुम्हारी मर्जी करनल फरीदी ने संडीडा लहजे में कहा और दर्वाजे की तरफ बढ़ गया अर्या आप तो नाराज ही हो गए अगर आप नाराज हो रहे हैं तो ठीक है मैं जरा चला जाता हूँ अब आपको तो नाराज नहीं किया जा स सिर्फ सागा लैंड का तो मसेला नहीं करनल फरीदी ने मस्कुराते हुए कहा हा महा उसे बुला लेते हैं इसका क्या तालुक हो सकता है इस पत्थर की पूरी कान ही जहां हूँ यह साइंसदान भी बाज़कात उल्टी सीधी बाते हाली रोब जमाने के लिए करना शुरू क लगता है वो उसे पढ़ ले करनल फरीदी ने तेजी से मूरते हुए कहा जब सारी दुनिया के माहरी नहीं पढ़ सके तो वो एहमक उसे कैसे पढ़ लेगा अलबता अपनी तरफ से उल्टी सीधी बाते करके मामलात को और ज्यादा उलजा देगा कैप्टन हमीद ने बुर ये अंकल मास्टर फेरोज दिन कौन है इमरान सहाब जिनका अलाज आफ सेशल सर्विसी थ हस्पताल में कराना चाहते हैं ब्लैक दिनों ने इमरान के कुर्सी पर बैटते ही सवाल दाग दिया और इमरान ने उसे मास्टर फेरोज दिन के बारे में तफसिल बता दी अब तो मैं सोच रहा हूँ कि इस तबके के अफराद के लाज के लिए बाकारदा एक हस्पताल कायन किया जाए और जोजफ और जुवाना को इसका एड्मिनिस्टर बन मकरर कर दिया जाए इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा जोजफ और जुवाना की वज़े से हस्पताल मरीदों से भर तो सकता है आराम किसी को नहीं आ सकता डैकजीरो ने हस्ते हुए कहा उसी लमने टेलीफोन की घंटी बजुटी और इमरान ने चौंकर रसीवर उठा लिया इमरान ने मखसूस लहजे में कहा सुलिमान बोल रहा हूँ इमरान साथ से बात करनी है दूसरी तरफ से सुलिमान की संजीदा आवाज सुनाई दी क्या बात है सुलिमान इम्रान ने इस बार अपने असल लहजे में कहा साहब डाक में करनल फरीदी साहब की तरफ से एक लिफाफा आया है उस पर टाप एमर्जनसी के अलफाज भी लिखे हुए है इसलिए मैंने सुचा कि आपको इत्तला कर दू सुलिमान ने संजीदा लहजे में जवाब देते हुए कहा करनल फरीदी की तरफ से लिफाफा और टाप एमर्जनसी तुम ऐसा करो कि लिफाफा यहां दानिश मंदिल के लेटर बाक्स में डाल दो हुदा कर इम्रान ने कहा और रसीवर रग दिया करनल फरीदी की तरफ से कोई एहम हथी होगा वैसे वो फोन भी कर सकता था इम्रान ने होन चबाते हुए कहा आप फुद फोन कर ले ब्लैक जीरो ने कहा नहीं पहले वो हथ देख लूँ अगर फोन पर मसला हल हो सकता तो यकिनन करनल फरीदी हुद ही फोन कर लेता इम्रान ने सर हिलाते हुए कहा फिर तकरीबन 20 मिनट बाद कमरे में सीटी की मखसूस आवाज गुंजी और ब्लैक जीरो ने चोन कर मेज की सबसे नीचली दराज खोली उसमें एक लंबा सा लिफाफा मुझूद था दानिच मंदल के हसूसी सिस्टम से लेटर वकस में डाली जाने वली हर चीज खुद बहुत ब्लैक जीरो की मेज की दराज में पहुंच जाती थी और ये सीटी की आवाज इस निजाम की तरफ से अलारम था ये लीजिए बैक जिरो ने लिफाफा इमरान की तरफ बढ़ाते हुए कहा लिफाफा वाकि करनल फरीदी की तरफ से ही था उस पर इमरान का जाती पता लिखा हुआ था और एक कोने में टाप एमरजिंसी के लिफाथ भी दर्च थे इमरान ने वेस पका हुआ पेपर कटर उठाया और लिफाफे की एक साइड कार्ड दी लिफाफे के अंदर एक फोटो और दो कागस थे इमरान ने कागस होला तो ये फोटो स्टेट था इस पर कोड में कोई तहरी थी फोटो एक पत्थर का था जिस पर सुल्ख रंग की धारिया नजर आ रही थी इमरान ने दुसरा कागस होला तो ये करनल फریदी की तरह से एक हद था जिसमें उसने इस पत्थर के दस्याब होने से लेकर इस पर होने वाली तहकीकात के मुतालिक तमाम कफ़ील लिखी थी साथ ही दर्वास की थी कि अगर इम्रान उसकोर को हल कर सके तो उससे पूरी दुनिया को फायदा हो सकता है अरे हैरित अंगेर दर्याफ्त है इम्रान ने कहा और एक बर पर पत्थर वाला फोटो उठाकर उसे गोर से देखने लगा क्या हुआ? बलेक दिनों ने हरत भरे लहजे में पूछा तो इम्रान ने करनल फरीदी का हथ उसके तरफ बढ़ा दिया वाकर ये इम्रान सहाब अगर ये सागा अंसर मसनुई तोर पर तयार हो सके तो दुनिया भर में मुफीद इनकलाब आ जाएगा बलेक दिनों ने कहा और इम्रान ने सर फिला दिया अब वो कोड वाला कागज उठाकर उसे गोर से देख रहा था मैं जरा लाइबरेरी जा रहा हूँ कोशिश करता हूँ शायद कोई हल मिल जाए इम्रान ने संडिदा लहजे में कहा फिर कोड वाला कागज उठाकर वो दानिश मंदिल की अजीम उश्यान लाइबरेरी में आ गया उसे वहाँ नस्थ कम्प्यूटर की मरसे कोड और उनके हल पर लिखी गई लाइबरेरी में मुझूद तमाम किताब एक जिगा एकटी कर ली फिर उन्हें चेक करने में मस्रूफ हो गया कोड वाकि बिल्कुल नया था किसी तोर पर भी समझ ना आ रहा था तक्रीमन दो गंटे तक मुझूद वो मसलसल कोड को हल करने के लिए कोशिश करता रहा लेकिन कोई हल समझ में ना आ रहा था उसे हयाल आ रहा था कि काश डाक्टर हाशम आज जिन्दा होते तो लाजमन वो इस कोड को हल कर लेते क्योंकि इस मामले में वो हुदादास लाहियोतों के हामिल थे और उनकी वफात से कबल जब भी इमरान को कोड के मामले में कोई मुश्किल पेश आती तो वो उनकी तरफ रजू करता था डाक्टर हाशम वैसे तो तिब के डाक्टर थे लेकिन कोड वर्क उनका शुगल था और उन्होंने इसमें महारत आमा हासल कर ली थी उनकी इस महारत को पूरी दुनिया में तसलीम किया जाता था चुर्कि डाक्टर हाशम फोड से मुंसलिक रहे थे इसलिए उनकी जिन्दगी हर लहाँ से फोजी अंदाद में ढल गई थी इसलिए उनका सखत तरी डिसिप्लन दूसरों के लिए आजाब जान बन जाता था लेकिन ये इमरान ही था जो नहीं अपनी मर्जी से कंट्रोल कर लेता था लेकिन जाहिर है अब उनकी वफात के बादम से राप्ता ना गिया जा सकता था उसने आँखे बंद कर लिए और उसका जहन गहरी सोच में गर्क हो गया अचानक जैसे बिजली का जहमाका होता है इसी तरह उसके जहन में एक जहमाका सा हुआ और उसने चूंग कर ना सिर्फ आंखे खुली बलके जहटके से उठकर खड़ा हो गया उसे डाक्टर हाश्चम की तरहा का एक और आदमी याद आ गया उसका नाम नवाब researchers का नाम रस्तम अलीहान था चुकि वो पुश्टी रईस थे, वो दो लड़की बड़े होकर आला उख़ों पर फायस थे, लड़कीों की शादी हो चुकी थी, उनकी बीवी वफात पा चुकी थी, इसलिए नवाब रुस्तम अलिहान दारूल हकूमत के मश्रकी हिस्से में अपनी महल नमा कोटी में मुला और अपनी उलाद के दुनिया के किसी और फर्द से मलने के लिए तैयार ना होते थे, इमरान भी एक बार सररह्मान के साथ उनके लड़के की शादी के मूके पर उनसे मिला था, और तब बातों बातों में उसे मालुम हुआ था, कि नवाब रुस्तम अलिहान कोट वर्क में वागी महारे थे तामा रखते हैं, उसके बाद इमरान ने एक दो बार उन्हें फोन करके बात करने की कोशिश भी की लेकिन उनके मुलादी में यही जवाब दिया, कि नवाब साहब मस्रूफ है आप फिर कर भी फोन कीजिए, और जाहिर है इमरान भी कम मस्रूफ ना रहता था, इसलिए वो यकसर ही उन्हें भूल गया, लेकिन अब अचानक उसे उनका हयान रा गया तो उसने उन से मलने और इस कोड के बारे में डिसकस करने का फैसला कर लिया, मैं कोड के एक माहिर से मलने जा रहा हूँ, दौा करो वो मिलने पर आमादा हो जाए, इमरान ने इमरान ने दर्वादे की तरफ बढ़ते हुए कहा और बलेक जीरो बे एहत्यार हस पड़ा, इमरान की स्पोर्स कार थोड़ी देड़ बाद ही दानिश मंजिल से निकल कर उस तरफ बढ़ी जा रही थी जिधर नवाब रुस्तम अलीहान की महल नुमा कोठी थी, तक्रीब नादे घंटे तक मसलसल ड्राइविंग के बाद इमरान निकार उनकी कोठी के जहादी साइस के फाटक के सामें जाकर रोगी और फिर एक तवील सांस लेकर वो कार्ड से नीचे उतराया, पहले उसमें जेबे टोटोली जिन में मुछलिफ किसम की तारुफी कार्ड पढ़ी प्रस कर दिया, चन्द लम्हों बाद पाटक की छोटी खिरके खुली और एक बुढ़ा मुलाजिम नुमा आदमी बाहर आ गया, जी फरमाईए, उस मुलाजिम ने हैरत भरी नजरों से इमरान और उसकी स्पोर्स कार को देखते हुए कहा, जी कहा जाता है, फरमाया नहीं ज रहजे में कहा, अच्छा मतलब भी मुझे बताना पड़ेगा, ये नवाब रुस्तम अलिहां सिर्फ नाम के ही नवाब है, उन्होंने आज तक तुम्हें मतलब तक नहीं समझाया, कोई टूटर भी नहीं रखा, इमरान ने मूँ बनाते हुए कहा, जनाब आप मेरा वक्त जाया ना करे, मैं जरूरी काम कर रहा था, सर्माईया आपने घंटी क्यों बजाई है, अगर नवाब सहाब से मिलने आए हैं तो ऐसा नामुम्किन है, नवाब सहाब किसी से नहीं मिलते, इस बार बुडे मुलादी में जھंजलाए हुए रहजे में कहा, किसी से बेशक नाम अगले लेकिन प्रिंस सफ ढ़म से उन्हें मिलना पड़ेगा, समझे, जाओ जाकर नवाब सहाब से कहो कि प्रिंस का इस्तग्वाल हो जहां भाटक पर आकर करे, वारना अगर प्रिंस को हुसा आ गया तो नवाब सहाब की छोटी उंगली सुछ घी में डबो दी जाएगी, इमरान ने मूँ बनाते वे गुसे ले लेहजे में कहा, छोटी उंगली सुछ घी में डबो दी जाएगी, क्या मतलब, मुलाजिम और ज्यादा हैरान हो गया, तुम बस यहीं खड़े खड़े हैरान ही होते रहोगी, जाओ जाकर जो कुछ मैंने कहा नवाब सहाब से कह दो, उसमें उन्ही का फायदा है जाओ, इमरान ने गुसे लेह लेहजे में कहा, और मुलाजिम सर हिलाता, वह वापस मुड़ा, चोटी खिर्की से अंदर दाहल हो गया, खिर्की उसने अंदर से बंद कर ली थी, इमरान मुलाजिम के चेहे पर उभरने वाले तासुरा समझता थ लेकिन उसे यकीन था, जब यह फिक्रा नौफ साब के सामें दोराया जाएगा तो नौफ साब वाकिए हुदी दोड़े यहां आ जाएंगे, उसे मालूम था कि नौफ साब कोड के माहिर है और इमरान ने बात ही ऐसी कही थी जो एक मखसूस कोड में थी और जिसका मतलब थ था कि नवाव सहाब की सारी जायदाद शदीद धत्रे में है। इमरान को मालूम था कि कंजूस आदमे को फित्रतन दोलत और जायदाद से बेपना महबत होती है। इसलिए तो वो कंजूस होता है। यही वज़ा थी कि उसने ये मखसूस सिक्रा कहा। और उसे यकीन था कि सिक्रे का नतीजा वही निकलेगा जो उसके जहन में है। लेकिन सारी कोठी पर सहत वेरानी से चाहे हुए थी। लान उजड़ा हुआ था जाहिर है उसके लिए रकम हर्च होती है। और हर्चा करना नवाब सहाब की फित्रत के हिलाफ था। कोठी तो बाब दादा की तरफ से विरास्त में मिल गई थी। वरना डिस्फित्रत के नवाब सहाब थे वो कोठी बनाने पर हर्च करने के बजाए अपने बाग के किसी दरहत पर बैठे नदर आते के चलो मुफ्त में बैठने को जगा मिल गई। इमरान निकार वस्यो अरीज मगर हाली पोष्ट में खड़ी की फिर कार से नीचे उतराया उसलम्भे बरामदे से एक और मुलाजिम उतर कर इमरान की तरफ बढ़ा ये जनाम इधर ड्राइंग रूम है मुलाजिम में मोद बाना लहजे में कहा और इमरान उसके पीछे चलता हूँ एक बस ही औरीज ड्राइंग रूम में पहुंच गया जो इंतहाई शानदार और कीमती फरनीचे से भरा पड़ा था लेकिन ये सारा फरनीचर अपनी जाहरी हाले से ही नवाब सहाब के वालिद या दादा के जमाने का लगता था अलबता उसकी सफाई से उतराई बाकाइदगी से की जाती थी मुलाजिम इमरान को ड्राइंग डूम में छोड़कर वापस चला गया अमरान इत्मिनान से एक सूफे पर बैठिया चंद लम्हों बाद अंदर उनी दर्वाजा खुला और नवाब सहाब जो लंबे कद लेकिन इंधाई दूबले पतले थे अंदर दाहल हुए उनका सर गंजा था लेकिन उसकी कम्यूनों ने मूचों से पूरी कर रखी थी तफेद रंग की लंबी लंबी मूचे उनके चेहरे पर अजीब से लग रही थी दिसम पर सद्यों पुराना एक लांकोर था आंकों पर मोटे शीशों लेकिन नफीज फ्रेम की एनक थी तुमने मुलाजम से यही कहा कि तुम प्रिंस हो लेकिन क्या प्रिंस ऐसे होते है तुम तो प्रिंस की बजाए मुझे कोई चीडी माद लग रहे हो नवाब रुस्तम अलिहान ने मूटे शीशों के यानके अंदर से इम्रान को घूरते हुए कहा मेरे जहन में भी आज तक रुस्तम का यही तसवर था कि वो कोई लहीम शहीम दियो नमा ताकतवर आदमी होगा लेकिन आज पता चला कि रुस्तम बांस को कहते है हान तो नवाब बांस हान सहाब फिर क्या हयाल है छोटे उंगली सुर्ख गी में डबो दी जाए या नहीं इम्रान ने भी तुर्की बा तुर्की जवाब देती हुए कहा और नवाब सहाब बजाए घुसा करने के इस बार बे एहत्यार हस पड़े मुझे याद आ गया तुम शायर सर रह्मान के साथ आए थे और उन्हों ने कहा थाया कि तुम उनके बीटे अली इम्रान हो मगर सर रह्मान कबसे किंग बन गए कि तुमने अपने आपको प्रिंस कहना शुरू कर दिया नवाब सहाब ने मुस्कुराते हुए कहा और इम्रान उनकी यादाश्ट पर वाकरी हैरान रह गया कि इतने तवील अर्सा पहले वो सिर्फ एक बार उनसे मिला था इसके बावजुद ना सिर्फ नवाब सहाब ने उसे पहचान लिया बलकि उसका नाम भी उन्हीं याद था नवाबों से मिलने के लिए पिंस बनना ही पड़ता है वना तबकाती फर्क की वज़े से मुलाकात हो ही नहीं सकती बारहाल वो सुर्ख घी और छोटी उंगली वाली बात का आप में जवाब नहीं दिया इम्राण ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया तुम्हारे इसी हवाले के बिना पर मुझे तुम जैसे फजूल आदमी से मिलने पर मजबूर होना पड़ा बारहाल अब देखो कितना वगजाया होता है बैठो और मुझे बताओ कि ये हवाला तुमने क्यों दिया और इसका मतलब क्या है नवाब सहाब ने मुझ बनाते हुए कहा और हुद भी एक कुर्सी पर बैठ गए इस हवाले का मकसद तो आप जानते ही हैं क्योंकि आप बकॉल आपके कोड़ वर्क के माहिर है और ये 83 कोड है जिसे कोड़ वर्क में जड़ा सी दिल्चस्प़ी रखने वाला भी अच्छे तरह जानता है लेकिन ये चोटी उंगली वाकी सोर्ग घी में डूब चुकी होती अगर मैंने आरजी तोर पर घी का डिबा बंद ना कर दिया होता और मुझे यकीन है कि जैसे ही ये हबर आपको मिलती आप इन्ना लिल्ला हो जाते लेकिन चुके डेडी ने आपको दोस्त कहा इसलिए मजबूरन मुझे डिबा बंद करना पड़ा इमरान ने इंतहाई संडीदा लहजे में कहा और नवाव सहाब के आँगे होफ से पहलने लगी मगर क्यों वज़ा ये सारी जायदाद मेरी विरास्ती है मैंने नाजायस कमाई से नहीं बनाई फिर ऐसा कैसे हो सकता है नवाव सहाब ने इंतहाई परिशान लहजे में कहा जहां हकूमत के मुझादाद सामने आजाए नवाव सहाब वहाँ कोई नहीं देखता कि जायदाद विरास्ती है या फिर नाजायस आपके जायदाद जब्द हो चुकी थी इसलिए कि आप पाकिशा के शहरी होने के बावजूद पाकिशा के किसी काम के नहीं आ रहे आप कोड़ वर्क में माहिर हैं लेकिन आपके महारत का पाकिशा हकोमत और अवाम को कोई फाइदा नहीं मिल रहा ऐसे आदमे को क्या हक है कि वो इसकदर वसी जायदाद पर साम बन कर बैट जाए क्यों न ये जायदाद जब्द करके मुलके गरीब आवाम में तक्सीम कर दी जाए या पिर दूसरी सूर्थ ये है कि जायदाद आप रखें लेकिन किसे ना किसे अंदाद में मुल्क के अवाम के लिए फायदा मन्साबित हो इमरान का लहजा बेहद सर्थ था मगर ये तो जल्म है अगर मैं किसी को फायदा नहीं पहुंचा रहा तो किसी का नुकसान भी तो नहीं कर रहा नवाब साहब ने गूसीले लहजे में कहा बात नुकसान की नहीं फायदा की है मैंने आला हकाम से कहा कि नवाब रुस्टम अली हान कोड़ वर्क में इंतहाई माहिर है और वो इस वर्ण से मुलक औ कौम को फाइदा पहुंचा सकते हैं उस पर हकाम ने कहा कि अगर नवाब सहाब कोड़ वर्क में मुलक को फाइदा पहुंचाएं अम्रान ने कहा अरे मैं तो क्या मेरी आइंदा पूरी नसल भी मुलके काम आ सकती है एक करोड रुपया अरे मैं जरूर फार्दा पहुंचाओंगा मैं कोड वर्क में अपनी तमाम रिसर्च हकूमत के हवाले कर दूँगा निकालो एक करोड का चेक जल्दी करो ऐसा ना हो कि खुशी से मेरा हार्ट फेल हो जाए नवाब साहब ने मुसर्च से कामते हुए कहा हर कंजूस आदमी की तरह मजीद दूलत हासल करना उसकी फित्रत थी इसलिए एक करोड रुपे मिलने का सुनकर वाकर नवाब रुस्तम अली हान साहब पर शादिये मर किसी कैफियत तारी हो गई ये कागज़ देखिए ये किसी ऐसे कोड में लिखा गया है कि जिसे पूरी दुनिया के माहिरें नहीं समझ सके अगर आप उसे डी कोड करने तो आपके जायदाद भी जर्थ ना होगी और आपको एक करोड रुपया भी मिलेगा और पूरे मुल्क में आपके महारत की कसीदा हमानी अलग होगी इमरान ने नफसियाती तोर पर नवाब सहाब को इस वाइन पर लाख खड़ा किया कि अब नवाब सहब उसे हल करने के लिए अपनी पूरी कोशिश करते वरना अगर वो वैसे उन्हें उसे डी कोड करने का कहता तो नवाब सहब यकिनًا उसे घास ना डालते ते दिखाओ कागस नवाब साहब ने उठकर बच्चों जैसे अंदाद में कागस इमरान की हाथों से जिपट लिया फिर उसे खोल कर बगोर देखने लगे अरे ये तो शाताल कोड है नवाब साहब ने कहा तो इमरान बे एहत्यार चौंग पड़ा अरे आपका मतलब है कदीम अफरीका के जादूगर कबीले का कोड इमरान ने तेज लहजे में कहा और नवाब साहब इमरान की बात सुनकर चौंग पड़े तुम? तुम्हें कैसे मालूम है इस कोड को हासल करने के लिए मुझे चार साल तक अफरीका के घने जंगलों में मारा मारा फिरना पड़ा था ओफनाक दल्दलों में रहने वाले आदम हो और कबालों को राम करना पड़ा था और मुझे यकीन है कि इस कोड से महजब दुन्या यक्सर नावाकिफ है लेकिन तुम्हें कैसे मालूम हो गया? नौब साहब ने तहाई हरत भरे अंदाज में इमरान को देखते हुए कहा मुझे कोड का इल्म होता तो आपके पास क्यूं आता? अलबता मुझे ये जरूर इल्म है कि शाताल कदीम एफरीका का बड़ा मशूर कबीला गुजरा है उसे जादोगरों का कबीला कहते थे इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा अरे तो इस कोड के बदले मुझे एकरोड रुप्या मिल जाएगा? नवाब साहब ने इंतहाई मुसरत भरे लहजे में पूछा बिल्कुल चेक बुक मेरी जेब में है आप कोड हल करें और मैं चेक कार्ट देता हूँ इमरान ने कहा आओ मेरे साथ मैंने इस पर वर्क किया हुआ है अभी हल कर देता हूँ आओ नवाब साहब ने जटके से उटते हुए कहा फिर वो इमरान को साथ लिए एक रहधारी से गुजर कर एक बड़े हाल में पहुँच गए जो एक शानदार लाइबरेरी थी और इमरान के देकर हैरान रह गया कि पुरी लाइबरेरी कोड़ वर्क की नादर और नायाब को तब से भरी पड़ी थी जिन में ज्याला तादा कलमी नुस्फों की थी इसकदर अजीम उशान लाइबरेरी तो डाक्टर हाशिंग की भी ना थी यहां पहुँचकर इमरान को सही मानों में एहसास हुआ कि नवाब रुस्फम अली हान कोड वर्क में किस कदर महारत रखते हैं अगर वो आदम बेजार और इंतहाई हद तक अंजूस ना होती तो शायद वो भी ला इल्म रहता कमाल है नवाब सहब कमाल है आपकी लाइबरी तो इंतहाई शानधार है पहले मेरा हयाल था कि डाक्टर हाशिंग की लाइबरी इस मोदो पर बड़ी है मगर आपकी लाइबरी देखकर तो वाकरी मैं हैरान रह गया हूँ इम्रान ने इंतहाई हुलूस भरे लहजे में कहा डाक्टर हाशिंग तो तुम उसे भी जानते हो नवाब सहाब में एक अलमारी से कल्मी नुसा निकालते हुए हैरत भरे लहजे में कहा हाँ अच्छी तरह अगर वो वफात ना पाचुके होते तो मैं ये कागज उन्ही के पास लेकर जाता इम्रान ने कहा और नवाब सहाब बे एहचार मस्कुरा दिये गुड शो इसका मतलम है कि तुम भी इस पर वर्क रखते हो विसे तुम्हारी इतला के लिए बता दू कि डाक्टर हाशिंग ने अपनी वसीयत में अपनी सारी लाइबरेरी मेरे नाम कर दी है और साथ ही एक और चोटा हाल है जिसमें उनकी लाइबरेरी मुझूद है डाक्टर हाशिंग कोड़ वर्क में मेरा शागिर्द रहा है नवाब सहाब ने कहा और इमरान एक बर पिर हैरान हो गया अरे बहुत हूब फिर तो आप उस्तादों के उस्ताद हुए इमरान ने मस्कुराते हुए कहा शुक्रिया शुक्रिया नवाब सहाब ने खुश होते हुए कहा वो कोड़ के माहिद जरूर थे लेकिन मुहावरों के माहिद ना थे इसलिए वो समझ ही ना सके कि इमरान ने उस्ताद के उस्ताद किस पैराई में कहा है नवाब सहब ने कल्मी नुसा मेज़ पर रखा फिर कुर्सी खेंच कर बैठ गए इमरान भी साथ वली कुर्सी पर बैठ किया ये मेरा अपना कल्मी नुसा है शाताल कोड के बारे में नवाब सहब ने कहा नुसा खोल कर उसमें दर्श की को देखने लगे थोड़ी देर बाद उन्होंने वाकि इसका आगस पर लिखे हुई तहरी जैसे पूरी दुनिया के माहिर हल ना कर सकते थे डीकोड कर दिया जैसे जैसे वो से हल करते जा रहे थे इमरान की आँखों में चमा को भरती जा रही थी ये एक अजीब सा हथ था जो किसी काउंट नामी आदमी की तरफ से लिखा गया था और जिसके नाम ये हथ था उसका नाम काईट था हथ में लिखा था एक लोगासा मिल गया है बिजवाया जा रहा है मजीद तलास जारी है उमीद है सबाम में काम बन जाएगा और A.W. वजूद में आ जाएगा नमबर टू को इतलास दे दी जाए ये कैसा पेगाम है नवाब साहब ने हैरान होकर कहा एक कोड वर कोड है और कोड वर कोड का माहिर मैं हूँ इमरान ने मस्कुराते हुए असल और हल शुदा कागल उठाकर उन्हें बन करके जेव में रखते हुए कहा कोड दर कोड वो क्या होता है नवाब साहब ने हैरान होकर पूछा जिस तरहां सूद दर सूद होता है आपने अगर यहां देशी स्कूलों में तालीम हासिल की होगी तो लाजमन सूद दर सूद के सवालाद भी हल किये होंगे जिसे सूद मुरकब कहा जाता है यह इसलिए यहां सिखाय जाते हैं पाकिशा जैसे मुस्लिम मुलक के बैंक जिब अवाम से सूद दर सूद वसूल करें तो कमस कम लोगों को ये तो इल्म हो कि उनके होन पसीने की कमाई किसकदर तेदी से बैंकों के खातों में हड़ब की जाती है और बैंकों की अमारतें किस तरहां उन्ची और वसी होती है और कर्ज लेकर बने हुए मकान किस तरहां नेलाम हो जाते है वैसे मैं आपका मश्कूर हूँ कि आपने इस कोड को हल कर दिया अब इजादे दीजिए इम्रान ने मुस्कुराते हुए कहा मगर वो एक करोड का चेक नवाब साहब ने चौन कर पूछा सूद दर सूद के हिसाब से जब वो दो करोड हो जाएगा तब मिलेगा खुदा हाफिज इम्रान ने कहा और विजली की सी तेजी से बेरुनी दर्वादी की तरफ बढ़ गया अरे अरे ये तो धुका है नाइन साफी है वादा हिलाफी है दो करोड रुपे नवाब साहब ने बुरी तरहां चीखते हुए कहा चाय और खाना उधार रहा फिर आकर वसूल करूँगा इस तक जरा जल्दी है इम्रान ने दर्वादी पर रुकर कहा फिर देवी से चलता वाब वो जल्दी अपनी कार तक पहुंच गया थोड़ी देर बाद उसकी कार अपने फ्रेट की तरफ बढ़ी चली जा रही थी वो अब करनल फरीडी से इस बारे में तफसीली गुफटबू करना चाहता था फ्लैट पहुंच कर उसने एक पर फिर वो हलशुदा कोडवला कागस खोला उसे पढ़ने लगा उसके जहन में कई बातें खटक रही थी यूँकि हसे तो यही जाहिर होता था कि बातें वाले काउंट ने काईट को बजाहिर एक इतला दी है और जिस पथर की तस्वीर थी उसका नाम शायद लोगासा था लेकिन एक लफ सवाम उसके जहन में खटक रहा था क्योंकि बजाहिर यह एक नाम था लेकिन उसके लाज शौर में यह नाम पहले से मुझूद था लेकिन वो शौर में ना रहा था काफी देर तक वो बैठा गोर करता रहा फिर अचानक चौन पड़ा अरी सवाम तो सागा लेंड और पाकिश्चा के सख़त पर एक पहाड़ी का नाम है इस पत्थर से सवाम में किस किसम का काम शुरू किया जा सकता है वो चंद लम्हें सोचता रहा फिर उसने टेलीफून का रसीवर उठाया और तेजी से नंबर डायल करने शुरू कर दिये येस दूसी तरफ से एक आवाज सुनाई दी सरदावर से बात कराएं मैं अली इम्रान बोल रहा हूँ इम्रान ने सनीदा लहजे में कहा अक्रीमिय के लिबार्टी में जब इस पत्थर तरफ पर तहकीकात की गई तो वहां ये हिरत अंगेज इनकशाफ हुआ कि इस पत्थर में एक ऐसा अंसर पाया जाता है जो गहर अर्जी है और पिर एक फोटोग्राफ फी सामने आ गा जो एक हलाई स्यारे की तरफ से बिजव जा गया था उस चलाई स्यारे के हसास कैमरों ने हला में मुझोद एक जिसम का फोटो खेंजा था वोटो से पता लगया कि ये उसी पत्थरका फोटो है च्योंकि ये पत्र सागा लेंड में दस्याब हुआ इसलिए इस वेर अर्जी अंसर का नाम सागा रख दिया गया तेकिकार के मताबिक इस सागा में ये हस्यत है कि ये ठोस मादे को बर्की लहरों में तब्दिल करके अपने अंतर जैजब भी कर सकता है टार्समिट भी कर सकता है और दوبारा ठोस मादे में तब्दिल भी कर सकता है इन पर तज्यूरबात किये गए जो काम्याब रहे लेकिन इन अब्तदाई तज्यूरबात में ये अंसर हतम हो गया चनाज़े इस संसर की मजीद तलाश शुरू की गई हयाल ये है कि हला में तेरने वाला ये जिसम या इस जैसा दूसरा जिसम जो यकिनन किसी सियारे का टुकरा है सागा लेंड के इस पहाड़ी इलाके पर गिरा होगा जिसका वो टुकरा दस्तियाब होगा है सागा लेंड का करनल फ्री भी उसे तलाश कर रहा है ताके बड़े टुकरे पर मुकमल तजर्बात करके इस अंसर की माहियत को साइंसी तोड़ पर समझा जा सके और फिर उस जैसा मस्नुई अंसर तयार करके इस से पूरी दुनिया के जराए मौसलात में इनकलाब लाया जा सके इम्रार ने एक ही सांस में पूरी तफ्सील बताते हुए कहा मुझे एक रिपोर्ट इस बारे में मिली थी लेकिन चुके मेरा इस से ब्राहे रास कोई तालुक ना था इसलिए मैंने इसमें दिल्चस्टी ही ना ली लेकिन तुम मुझे से क्या चाहते हो सरदावर ने जवाब दिया इस पतर के साथ एक हत भी मिला था जो ऐसे कोड में था कि पूरी दुनिया के माहिर उन्हों से हल ना कर सके चनाजर करनल फरीदी ने उसकी एक नगल मुझे भिजवाई और मैंने पाकिशा में रहने वाले एक गुमनाम माहिर कोड नवाब रुसम अलिहान को से दिखाया तो उन्होंने उसे हल कर दिया ये शाताल कोड है कदीम एफ्रीका के एक ज़ादोगर कभीले का कोड इस इसका इल्म सिर्फ नवाब रुसम अलिहान को ही था बारहाल यहाल तो हो गया कि इसमें जो कुछ लिखा है इसमें एक उल्जन में फस गया हूँ इमरान ने कहा क्या लिखा है उसमें सरदावर के लहजे में इस बार दिल्चस्मी का अंसर मुझूद था इमरान ने हद का मजमून दोहरा दिया इसमें उल्जन की क्या बात है साफ साहत है सरदावर ने हैरत बरे लहजे में कहा सरदावर इसमें मेरे नुक्ता नज़र से दो तीन इल्फाज जहें मैं एक तो है टबाम और दूसरा एडबल्यू जहां तक मुझे याद है टबाम सागा लेंड और पकिशा के दर्मयान एक सरहदी पहाडी का नाम है मैं आप से ये पूछना चाहता हूँ कि इस टबाम में कोई हुफ्या लिबाटी तो काम नहीं कर रही या माँ कोई हास हाथ यार तयार किया जा रहा हो इम्रान ने पूछा अरे इसलिए तुमने मुझे फोन किया है नहीं ऐसे कोई बात नहीं अगर होती तो मुझे कमस कम लादमा निल्म होता वैसे एक बात मेरे जहन में आ रही है गुजशता दिनों एक कांटरंस के दर्मयान बातों बातों में ये दिक्र आया था कि सुबा में किम्ती पत्थर जुमर्द की एक कांट दर्याफ्ट हुई है चुकि ये पहारी आधी सागा लेंड और आधी पाकिशा में है इसलिए इस कांट पर भी दोनों हकूमतों का कंट्रूल है अफसिला चाहो तो सेक्रीटि वजारत मादनिया डाक्टर आशिक हुसें से मिल सकती है असर दावा ने कहा अरे अच्छा शुक्रिया इम्रद की कान तुबाम में इम्रद ने बरबराते हुए कहा फिर उटखड़ा हुआ अब उसके जहन में एक नया हयाल कुल बुला रहा था उसके लिए उसका दानिश मंदिल जाना ज़रूरी था जनाटिया वो फ्लैर से निकला और कार पर सवार होकर दानिश मंदिल की तरफ चल पड़ा क्या हुआ इम्रान सहब नवाव सहब मिल गए आपरेशन डूमें दाहल होते ही ब्लैक जीरों ने एहतरामन उचकर खड़े होते हुए कहा हाँ मस्दला तो हल हो गया है मैं जरा लाइबरेरी हो आँ फिर तफ्लील से बात होगी इम्रान ने सरहिलाते हुए कहा और तेज से कदम उठा था दानिश मंदिल की लाइबरेरी की तरफ बढ़ गया लाइबरेरी जोके इसने कम्प्यूटर सिस्टम के तहक कई कुतब अर्मारियों से निकाली और फिर उनके मुताले में मस्रूफ हो गया एक किताब को सरसरी तोर पर देखते हुए वो बुरी तरहां से उचल पड़ा उसके आँखों में तेज स्टम को भराई ये किताब जमूट पर एक तहकीकाती किताब थी तिसे कीम्ती पत्रों के एक माहिरार्क शार्टर ने तहरीर किया था इम्रान पहले तो इम्रान पहले तो इस किताब को सरसरी अंदाज में देखता रहा लेकिन अब वो उसे बड़े गोर से पढ़ने लगा जब उसने किताब हत्म की तो उसके ममूं से हुद्भा हो देखता भी इलसांस निकल गई अरे तो ये चक्कर है ये तो वाके कोड़ दर कोड़ वाला मस्सला सामने आ गया इम्रान ने कहा और उठकर वापी साप्रेशन डूम की तरफ बढ़ गया ताहिर ताहिर मामला बेहत पेचीता हो गया है इम्रान ने मेज की दूसरी करफ अपनी कुर्सी अपनी महसूस कुर्सी पर बैठते हुए कहा कैसे मामला इम्रान साहा ताहिर ने चूंकर पूछा ये पत्थर जिसे गहर अर्जी कहा जा रहा है जरासल अर्जी है और इसका नाम लोगासा है ये इनतहाई नायाब पत्थर है वैसे आज तक लोगासा नाम के पत्थर वेस्टिंग आमर की जूमर की कान है इनतहाई मामूली मिगदार में दर्याफ्ट हुए है इस पत्थर की एक हासित ये भी है कि अगर इसका एक टुकरा जूमर की कान में रग दिया जाए तो अगर इस कान में लोगासा मुझूद हो तो इसकी लाइनों की चमक इंतहाई तेज हो जाती है इस तरहां उसे तलाश किया जा सकता है गो अब तक उसे बत्वर नायाब पत्थर है इस्तमाल किया जाता रहा उसकी ये इंजज़ाब वाली नए हासित पहली बार सामने आई है इस तक में टुबाम का जिक्रे है और वहां अभी हाल ही में जुमर की एक कान दर्याफ चुई है इसका मतलब है कि इस पत्थर को टुबाम भिजवाया जा रहा था ताकि इसके मनद से जुमर की कान से मज़ीद लोगासा दर्याफ किया जा सके इमरान ने कहा तो इसमें पैचीदगी कैसे पैदा हो गई इमरान सहाब बलैक जीरो ने हैरत बरे लहजे में कहा पैचेब के इस तरहां पैदा हुई है ब्लैक जीरो कि लोगासा अगर हासे मिकदार में दस्याब हो जाए तो उससे ऐसा हत्यार बनाया जा सकता है जो दुश्मन के तमाम असलहे को बर्के लहरों में तब्दिल करके ना सिर्फ अपने अंदर जजब कर लेगा बलके बाद में इसे दुबारा असल शकल दे देगा इस तरहने इसके पास ये हत्यार होगा वो दुनिया वो पूरी दुनिया के एहम तरी नसलहे को दूसरे मुलक के लिए बेकार करके अपने लिए स्टार्ट कर सकता है और शादाल को और सामने आने से मैं यही समझा हूँ कि कोई बेनल अक्वामी तन्दीम इस सिलस्वे में बाकाइदा तेहकी कर रही है इसलिए इस पत्थर की तर्सिल के लिए यह तरीका अपनाया गया कि एक आम वादमी के जरीए उसे अपनी मंदल पर भीजा जाए ताके किसी को इस बारे में शक्र ना हो सके इमरान ने कहा यह असलहे वाली बात तो मेरे हैल में आपका जाती आईडिया हो सकता है अभी तक यह आईडिया एक्रीमिया के साइसदानों के जहन में ना आया होगा वरना वो इसकी तलाश का काम करिनल फरीदी के जिमा लगाने की पजाए हुद्द उस पर वर्क करते बलके वो इसकी मखसूस हासित को करिनल फरीदी तो क्या किसी पर भी उपन ना करते लगजीरों ने कहा तुम्हारी बात भी दुरुस्त है उन साइसदानों के जहनों में यह आईडिया नहीं आया लेकिन जिसने शातार कोड में यह हत लिखा है उसके जहन में यह आईडिया लाज़मन मौजूद होगा और इसी सिल्सले में यह पत्थर भेजा जा रहा था हाँ अगर यहाद डीकोड हो जाता तो फिर लाज़मन इस बात का इल्म एक्रीमे को भी हो जाता क्योंकि इस साथ में एक लवज ऐसा मुझूद है जिससे इस आईडिया का पता चलता है और वो लवज है एडब्यू जहां तक मैं समझा हूँ एडब्यू से मतलब है एब्जार्बिंग वेपन यही जगब करने की हासियत से रखने वाला हत्यार इन हाला से एडब्यू का यही मतलब निकल सकता है इम्रान ने कहा ओव वाकई इम्रान सहब आपका तज़िया सो फीसेद दुरूस है बलैक जीरो ने सर हिलाते हुए कहा लेकिन अब पैचीदगी यह है कि अगर इस हत्यार के बारे में करनल फरीदी को बताया गया तो फिर स ना सिफ बद्नियत ही होगी बलकि इस तंजीम के लिए फायदामन साबित होगा वो लाजमन इस पर काम कर रही होगी और यह लुगासा तो उनके हाथ से निकल गया तो वो उस जैसा और तलाश करेंगे या फिर कोई और तरीका इस्तमाल करेंगे इम्रान ने कहा आप ऐसा कर आलें अगर वहां से वाकी लुगासा मिल जाये तो उसे अपने मुल्के ने महफूज कर लें ना मिले तो फिर वैसे ही हमामला हत्म हो जाएगा तब आप यहाद करनल फरीदी को भीजवा दें जरूरी तो नहीं कि वो एड़ब्यू के असल माइनी समच सके ब्लैक जिरो ने मिल जाये तो उसे अपने मुल्के लिए महफूज कर लें और ना मिले तो फिर वैसे ही मामला हत्म हो जाएगा तब आप यहाद करनल फरीदी को भीजवा दें जो बाम की कान चूंके इस पहाड़ी पर है जो सागा लैंड और पाकीशा की मुश्टरी का सरहदी मल्कियत है इ इसलिए जैसे ही वहां हमने काम चूरू किया अकाउंट को उसकी इतला मिल जाएगी इसलिए हुफिया तो पर वहां काम नहीं हो सकता एक बात दूसरी बात यह है कि करनल फरीदी ने जिस से इतमाद के साथ यहाद भीजवाया है उसे चुपा लेना बद्द्द्द्द्द् एक काम हो सकता है कि आप इस हक्त में सिर्फ A.W. के इलफाद बदल दें इसकी जगए कोई दूसरा लफज लगा दें क्योंकि सूपर पावर्स को इतला मिली तो हमारे मुलक पर यलगार हो जाएगी इसलिए पाकीशा के मुफाद में इतनी सी बद्द्द्द्द्द्द्द जाहर है इमरान को मजबूर तो ना कर सकता था इसलिए वो होंट बींच कर हमोश हो गया जी साब राब्ता कायम होते एक मुखबाना सी आवाद सुनाई जो इमरान समझ इया कि ये आवाद करनल फریदी के जाती मुलाजिम की है क्योंकि उसने कोठी फोन किया था फरीदी सहा अब आप अपना नाम माडरेंट कर लें फरीदी पुराना हो चुका है अब तो फर्यादी होना चाहिए क्योंकि ये जमाना ही फर्याद करने का है हर आथ में अपनी हकूब का फर्यादी बन गया है इम्रान ने मुस्कुराते हुए कहा और दूसरी तरफ कर्नल फरीदी भी हस पड़ा ये नाम मैंने तुम्हारे लिए छोड़ा हुआ है क्योंकि जिस तरहां तुम्हारी बातों का कोई सरपैर नहीं होता इस तरहां फर्याद की भी कोई ले नहीं होती करनल फरीदी ने एक मशूर शेर को हुबसूरत अंदाज में इस्तमाल करते हुए मुस्कुरा कर जवाब दिया और इम्रान भी उनके इस हुबसूरत जवाब पर बे एहट्यार हस पड़ा ले की कमी करनल का लफ पूरा कर देता है क्योंकि करनल वही हो सकता है जो किसी जाबते किसी ले का पाबंद हो इम्रान भला कब पीछे रहने वालों में से था उसने भी तर्की बा तर्की जवाब दे डाला अच्छा भी इस बात को छोड़ो ये बताओ कि फोन किसलिए किया है क्योंकि मैं जल्दी में हूँ मेरा हथ तो तुम्हें मिल गया होगा करनल वरीदी ने इंतहा इस संड़ीदा लहजे में कहा जी हाँ मिल गया है मेरी मुसरत की कोई इंतहा न रही उसे वसूल करके क्योंकि मेरे नाम भी महबत नामा तो आया चाहे करनल फर्यादी और फरीदी की तरफ से ही क्यों न हो उमीद पर दुनिया कायम है कभी किसी करनीली की तरफ से भी आही जाएगा इम्रा ने मुस्कुराते हुए कहा तुम मसलसल फर्दूर बात ही किये जा रहे हो सीधी तरह कहो कि तुमसे भी ये कोड नहीं पढ़ा गया मुझे मालूम तो था लेकिन फिर भी मैंने हद भीजवा दिया कि शायए तुम्हारा शातिराना दिमाग काम कर जाए बारहाल शुक्रिया करनल फरीदी ने तेज लहजे में कहा उसके साथ ही जाबता हतम हो गया लहाउल वालक हुआ था ये तो अभी तक हार्ट स्टोन है महबत का दिक्र आते ही दोड़ गया इमरान ने मूँ बनाते हुए कहा और ट्रेडल दबाब पर एक बर फिर नंबर डायल करने शुरू कर दिये जी साहब उसी मुलादिम की आवाज दुबारा सुनाई दी करनल सहाब बातरों में होंगे जब बाहर आयें तो नहें कह देना कि अली इमरान को फोन कर ले इमरान ने संडीडा लहजे में कहा बातरों में जी नहीं वो तो अपने हास कमरे में गए है इतला देता हूँ उन्हें मुलादिम ने कहा उसके साथ ही रसीवर अलाईदा मेज पर रखे जाने की आवाज सुनाई दी अब क्या है करनल फरीदी की आवाज तन लम्हों बात फिर सुनाई दी जनाब करनल सहाब मैं बेहद गरी बादमी हूँ टेलीफोन का इतना विल अदा नहीं कर सकता इमरान ने रोहानसे से लहजे में कहा विल मुझे बेज़ा देना मैं अदा कर दूँगा करनल फरीदी ने हुशक लहजे में कहा अरे अरे बंद ना कीजिए आपके इसाफर ने तो मेरा सेरो हून बढ़ा दिया है बारहाल इतला नर्द है कि वो कोड हल हो चुका है अब आपकी मर्जी बेशक बंद कर दें इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा क्या? क्या कह रहे हो? कोड हल गया? अरे वेरी गुड कौन सा कोड था? करनल फरीदी ने चोंकर कहा उसके लहजे में मुसरत का अंसर नुमाया था उसे आशिकाना कोड कहते हैं इमरान ने फॉरन ही जवाब देती हुए कहा तुम फिर पठ्ठी से उतर रहो सीधी तरह बताओ इमरान वाकिमें इंतहाई जल्दी में हूँ मैं सागा की तलाश के सिलसे में पहाडी पर कैम्प लगाय हुए हूँ ये भी मैं एक जरूरी काम के लिए कोठी आया था मैंने फोर ही वापिस जाना है इसलिए अगर तो कोई बात सनीदा है तो कर डालो वरना जब मैं फारिग होकर वापिस आ जाऊंगा तो हो तुम्हें फोन कर लूँगा उस वक जितनी चाहें बातें करते रहना करनल फरीदी ने ऐसे लहजे में कहा जिसे उस्ताद बच्चों को समझाता है तो आप जवारिश कमूनी खाया करें इमरान इस संडीदा लहजे में कहा जवारिश कमूनी क्या मतलब करनल फरीदी ने चोंकर कहा मेदे के लिए बेहतरी नदवा है और मेदा दुस्त हो तो कज़ नहीं होती और कज़ ना हो तो आदमी जल्दी फारिग हो जाता है इमरान की जुबान भला कहा रुकने वाली थी तुम वाकरी शैतान हो बाद नहीं आओगे और के फिर मैं वापिस जा रहा हूँ बाद में बाते होंगी करनल फरीदी ने हस्ते हुए कहा अरे अरे एक तो आप औरतों की तरह जल्दी रूट जाते है बारहाल मेरे दुस्त कहा वो कोड हल हो गया है ये शाताल कोड कहलाता है कदीम अफरीका के एक जादूगर कबील शाताल का कोड है इमरान ने कहा अरे इसलिए तो कोई ना समझभा रहा था अरे गुड इमरान तुमने एक वर फिर अपनी जहानत साबित कर दी है करिनल फरीदी ने इंताही पुरहुलूस लहजे में कहा अगर में इतना जहीन होता तो किसी वेरान पहाड़ी इलाके में किसी टेंड मेंड दरफ़ पर कैम्प लगाए बैटा होता इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और करिनल फरीदी बे एहत्यार हस्पड़ा वो इमरान के बात को बहुभी समझ गया था कि इमरान ने उसकी पहाड़ी लाके में सागा की तलाश के कैम्प लगाने को उल्लू की दानिश्वरी की मिसाल से बड़े हुपसूरत अंदाज में एड़जस्ट किया था वेरानी की तलाश के लिए पहाड़ी लाके की जरूरत नहीं होती बरहुदार आदमे को दानिश्वर होना चाहिए फ्लैट ही वेराना बन सकता है करिनल फरीदी ने तुर्की बातुर्की जवाब देते हुए कहा और इमरान बे एहत्यार हस्पड़ा वाँ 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 के इसे भी दानिश्वरी कहते हैं फरीदी दानिश्वरी इमरान ये जवाब देते हुए कहा तो मों कोड़ बता रहे थे करिनल फरीदी ने मुस्कुनाते हुए मोजब बदलते हुए कहा ये कोर्ड पकीशा के एक नवाब रिस्तम अलिहान सहाब ने हल किया है वो आदम बेजार और बेहत कंजूस आदमी है इसलिए एक गुम नाम है वैसे कोर्ड वर्क में शायद पुरी दुनिया में उनकी टकर का आदमी ना हो बारहाल शाताल कोर्ड में उस हट का जो हल सामने आया है वो मैं बता देता हूँ ये हद किसी काउंट के टरफ से काइट के नाम लिखा गया है और उसमें दर्ज है लोगासा मिल गया है बिजवाया जा रहा है मैजी तलाश जारी है उमीद है टुबाम में काम बन जाएगा और A.W. वजूद में आ जाएगा नमबर टू को इतलाद दे जाए बस ये है इस हद के इलफाज इम्रान ने बगार किसी लफ़ को बदले या छोड़े सब कुछ साफ साफ बता दिया लोगासा अरे तो इस पत्थर का नाम लोगासा दर्ज़ किया गया है मुझे याद आ रहा है कि लोगासा वाकी एक कीमती और नायाब पत्थर का नाम है अरे अब याद आ गया बिल्कुन लोगासा एक नायाब पत्थर का नाम है ये वेस्टन कामर्च की जुमर्ट की कान सिर्दाई महदूद मिगदार में दस्याब हुआ है और टुबाम में भी जुमर्ट की कान दर्याफ सुई है इसका मतलब है कि इस पत्थर को उस कान में बिजवाया जा रहा था मगर A.W. और नमबर टू का क्या मतलब? आहां ठीक है इसका मतलब यही हो सकता है कि नमबर टू इस तर्दीम का चीफ होगा जो इस पत्थर पर काम कर रही है और A.W. मुझे सोचना पड़ेगा करनल फरीदी ने गोर करने वाले अंदाज में बात करते हुए कहा इसका अन्दाज उतकलामी कासा था और A.W. हामोश बैठा मुस्कुरा रहा था जबके सामने बैठे हुए बलेक बीरों की चेहरे पर नाहुशकवारी के तासरात नुमाया थे क्योंकि वो लाउडर पर उन दोनों की दर्मयान होने वाली बात चीफ सुन रहा था इम्रान क्या तुम लाइन पर हो चन्द लम हो की हमोशी की बात करनल फरीदी की आवाज सुनाई दी जनाब लाइन पर तो हूँ मगर मैंने पहले ही अर्द किया था कि गरीब आदमी हूँ आपके सोचने का बिल अदा करना मेरी इस्ततार से बाहर है इम्रान ने मुस्कुराते हुए कहा इम्रान एडब्यू से कहीं एब्जार्बिंग वेपन तो मतलब नहीं मतलब बिल्कुल यही मतलब होगा अब बात वाज़ हो गई कोई तन्दीम उस लोगासा को इस्तमार में लाकर तुबाम की दुमर्द वाली कांट से मज़ीद लोगासा हसल करना चाहती है ताके इसे हत्यार बनाया जा सके और उस लोगासा या सागा को जो हाज़ सामने आई है उससे बनाये जानवेर हत्यार तो इंतहा ही हतनाग हो सकता है वो ठोस मादे को बर्की लहरों में तब्दिल करकी जजब कर सकता है और अगर उसकी रेंज को किसी तरह बढ़ाया जाए तो इसका मतलब है कि किसी भी मुल्क के एहम हत्यार हासल बलके सही मानों में हत्याय जा सकते है करनल फरीदी ने कहा आपका मेरे हयार में इस वेरान पहाड़ी लाके से वापसी का कोई प्रोग्राम नहीं है जो इसकतर जहानत का मुझाहरा कर रहे हैं आप इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और करनल फरीदी बेहत्यार हस पड़ा ओके बेहत शुक्री आली इमरान तुमने इस कोड को हल करके वाकि एक कारनामा सर अन्जाम लिया है फिर बाते होंगी ख़दा हाफिज करनल फरीदी ने मुस्कुराते हुए कहा और इमरान ने भी मस्कुराते हुए रसीवर लग दिया वही बात हुई जो मैं कह रहा था अब करनल फरीदी इस हत्यार की पीछे लग जाएगा ताकि सागा लेंड उसे तयार कर सके और पाकिशा का दिफास जीरो हो जाए ब्लैक जीरो ने मूव बनाते हुए कहा ये बात नहीं ब्लैक जीरो ऐसे हत्यार तयार करना आसान काम नहीं नहीं इस फर्मूले पर हत्यार तयार करने के लिए लिबार्टरिया सागा लेंड या पाकिशा में बन सकती है जहां तक मेरा आइडिया है इस फार्मूले पर हत्यार तैयार करने के लिए लिबार्टरी शोगरां जिसी सूबर पावर के पास भी ना होगा ऐसी लिबार्टरी एक्रीमिया रोस्या में तो हो सकती है हमारे पास नहीं इसलिए इस बात को तो जहन से निकाल दो कि करनल फरीदी लोगासा हासल करके A.W. तयार कर लेगा और जहां तक मुझे यकीन है वो भी इसे पहलो पर सोचेगा असल मस्सेला ये है कि वो कौन सी तंदीम हो सकती है जिसके पास लोगासा से ये हत्यार यानि A.W. तयार करने के लिवार्टरी भी मुझूद है और जो पहले से स्वार्मूले पर काम भी कर रही है अगर A.W. के लफास इस हट में दरजना होती है तो शायद इस ताइप के हत्यार बनाने का आईडिया भी मेरे जहन में ना आता इम्ला ने तहाई संजीदा लहजे में कहा अरे वागी अब बात समझ में आगी है इस किसम के हत्यार तयार करने के लिवार्टरिया चाहिए उनका मुझ। ना पाकिशा हो सकता है और ना सागा लेंड तो अब करनल फरीदी क्या करेगा क्या वो हामोश होकर बैट जाएगा बलेक जीरो ने इस बार मुतमाइन लहजे में कहा अभी सुर्ते हाल वाज़े नहीं बारहाल सबसे पहले तो हमने डुबाम में उस काईट नामी आदमी को तलाश करना है जिसके पास कि लोगासा और हत भीचा जा रहा है ये भी देखना है कि लोगासा और हत नामी ले पर उस काईट या उस तन्दीम का क्या रद्यामल होगा इम्रान ने संडीडा लहजे में कहा और उसके साथ ही उसने टेलीफोन के साथ मेज़ पर रख्योई आफिशल फोन डायरेक्टरी उठाई और उसे कोल कर देखना शुरू कर दिया चन्दमों बाद उसने डायरेक्टरी बन की और फोन का रेसीवर उठाकर नमबर डायल करने शुरू कर दिये जी कौन साहब राप्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से एक आवास सुनाई दी लहजा बता रहा था कि कोई मुलाद्री बूल रहा है डायरेक्टर जनर्ल सेंट्रिल इंटलिजन्स बोल रहा हूँ दाक्टर साहब से बत कराए इमरान ने तहकुमाना لहजा बनाते हुए कहा जनाब बड़े साहब तो दफतर मे है कोई हास काम आजकल वहां हो रहा है इसलिए वो रात को देर से घर आते हैं मुलादिम ने गबराए हुवा लहजे में कहा तो इमरान ने हाथ बरहा के क्रेडल दबाए और एक बर फिर नमबर डायल करने शुरू कर दी येस पी एटू सेक्रेटरी मादनियात दूसरी चरफ से एकस्पार से आवाज सुनाई दी टीफ आफ सीकर्स सर्वीस एकस्टू डाक्टर आशिक से बात कराओ इमरान इस बार एकस्टू के मखसूस लहजे में कहा उसने जान बुश कर मुलादिम से एकस्टू वाला तारूस ना कराया था क्योंकि उसे मालूम था कि घरेली मुलाजी मैसे होदों से वाकिफ नहीं होते यह सर होल्डन करे सहाब मीटिंग में है मैं उन्हें बुलाता हूं सर दूसी तरफ से पिये ने बुरी तरह घबराए हुए लहजे में कहा इमरान हमोश हो गया थोड़ी तेर बाद लाइन दुबारा आन हुई और उसके साथ एक हैरेट भरी आवाज सुनाई दी डाक्टर आशिक हुसेन बोल रहा हूं जनाब हुकम फरमाईए सर डाक्टर आशिक हुसेन के लहजे में हैरेट के साथ साथ कद्रे होफ के तासुरात नुमाया थे डाक्टर आशिक हुसेन तुबाम में जुमत की नई कान दर्याफ्ट हुई है उसकी पूरी तफसिल बताइए कि ये कान कैसे दर्याफ्ट हुई किसने दर्याफ की, उस पर कितना काम हो चुका है और किसका कंट्रोल है अमरान ने हुश की लहजे में कहा तुबाम सर, मुकमल टेकनिकल तफसिलाथ तो राजा अकरम सहाब को है वो इस इलाके के टेकनिकल चीफ हैं और इत्फाक से मीटिंग में मुझूद है अगर आप हुकम करें तो मैं उन्हें बलवा लेता हूँ वरना मैं रिकार्ड रूम से फाइल मंगवा कर उसमें दर्ट तफसिलाथ बता सकता हूँ डाक्टर आशिक हुसेन ने कहा राजा अकरम को बलाईए और उसे पहले मेरे मुतालिक ब्रीफ कर दें ऐसा ना हो कि वो कोई गलत बयानी कर दे और आप और आपका पूरा महकमा अताप का शिकार हो जाए अमरान उसी तरह सर्द लहजे में कहा यस सर होल्डून करें सर डाक्टर आशिक हुसेन ने घबराए हुए लहजे में कहा उसके साथ ही लाइन आफ हो गई मेरा हयाल है कि रिकार्ड डूम से फाइल ही मंगवा ले जाया उसमें सारी तफसिलात होंगी ब्लैक जीरो ने कहा उसमें जो रस्मी तफसिलात होंगी वो मुझे भी मालूम है दार्जा अक्रम से लबता मुफीद मालूमात हासिल हो सकती है ये अच्छा हुआ कि ऐसा आदमी वहां मुझे है इमरा ने मौफीद पर हाथ रखते हुए कहा हेलो सर चन्द लम्हों बार डाक्टर आशिक हुसेन की आवाज सुनाई दी येस इमरा ने सर दूर मखसूस लहजे में कहा राज़ा अक्रम साहब यहां मुझूद है सर बात कीजिए डाक्टर आशिक हुसेन ने मोदमाना लहे में कहा जनाब मैं अक्रम बोल रहा हूँ सर जाज़ा अक्रम की इंटाई मोदमाना और सह impress की हुई आवाज सुनाई दी अच्छार डाक्टर आशिक हुसैन ने उसे एक्स्टो के हच्चाराथ के बारे में कुछ ज्यादा ही ड्रा दिया था वरना ओहुदे के लिहाद से वहासा बड़ा अफसर था अकरम सहब तॽबाम में ब्मद्र की काः दर्याद सहब रुषियर है उसके बारे में तफस्यलात बताईए इमद्र दे लहजे में कहा सर ये काः एक सांध जिया खे रुषियर ही लिए काः पर तहक थे Koreans बेगैन선 ब्मुर्थ को प्रुकिया जाएगा हासे वसी रगबे पर फैली हुई कान है जनाब और अंदादा लगाया गया है कि शायद पूरी दुनिया में अब तक द्याफ्ट होने वाली जुमर्द की कानों में ये कान सबसे बड़ी है जुमर्द भी इंतहाई आला कवाल्टी का है इसलिए ये कान दोनों मुलकों के लिए इंतहाई कीमती साबित हो रही है जाजा अक्रम इस तरहां बोने लगा जैसे टेप आन कर दिया जाए आप लोगासा नामी पत्थर से वाकिफ हैं इम्रान ने सर्द लहजे में पूछा लोगासा और जीहां सर्द लोगासा इंतहाई कीमती और नाया रास नहीं देखा सर्द राजा अक्रम ने जवाब देते हुए कहा आहां अब जरा सोच कर बताईए कि क्या इस कान में से लोगासा की बरामदगी के इमकानात मुझूद हैं इम्रान ने पूछा लोगासा की बरामदगी जनाब इस बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता ये तो कान के electronic response टोन सर्वे नहीं कराया गया इम्रान का लहजा यकलवच सर्द हो गया जी हां जी हां सर कराया गया है जनाब एक्रीमय के एक फर्म ने किया है जनाब जाजा अक्रम ने घबराए हुए लहजे में कहा उसी क्या रिपोर्ट है लोगासा के बारे में इम्रान ने पू वलिंग्टन मेंस फर्म का दफ्टर है बैनल अक्वामी फर्म है जनाब राजा अक्रम ने जवाब देते हुए कहा जैसी वर डाक्टर राशी को दे दे इम्रान ने फर हिलाते हुए कहा यह सर डाक्टर राशी हुसेन के आवास सुनाई दी डाक्टर राशी आप इस कान के म पहुन जाएगी जनाम डाक्टर आशिक हुसैन ने जवाब देते हुए कहा डाक्टर आशिक हुसैन सेक्रिट सर्विस के कैलेंडर में सिर्फ लव्ज आज होता है कल नहीं होता समझे आप इम्रान ने इंतहाई सखत लहजे में कहा मगर सर उनका दफ्तर तो बंद हो चुका हो मैं भी एक जरूरी मीटिंग की वज़ए से दफ्तर में मौजूद था सर इसलिए कल की बात की है मैंने डाक्टर आशिक हुसैन ने बुरी तरहां घबराए हुए लहजे में कहा उनकी कोठी पर बिजवा दे अभी और इसी वक्त इम्रान ने तेज लहजे में कहा और रसीव होने के इमकानात सामने आए होंगे लेकिन वो उसका जिक्र गोल कर गए और ये पत्थर और हथ सागा लैंड से एक्रीमा भीजवाया जा रहा था लेकिन अब एक और बात सोचने की है कि शाताल कोड का एक सर्वे फर्म के मैनेजिंग डायरेक्टर या मालिक को कैसे इल्म हो सकता है यकिनन वो किसी ओर तन्दीम का आला एकार होगा या फिर किसी तन्दीम का आला होदेदार होगा बारहाल इस काईट साथ से बात आगे बढ़ सकती है तुम ऐसा करो कि एक्रीमा में मौझूद फारेंड एजिंट्स को काल करकी उन्हें कह दो कि वो काईट के मुतालि भी कर लेना मैं अब वापिस अपने फ्लैट पर जा रहा हूँ हो सकता है करनल फरीदी का फोन आए वो वही फ्लैट पर ही फोन करता है इमडान ने कहा और बलक जिरों के असबात में सर हिलाने पर वो कुरसी से उठा और फिर वो मुड कर आपरेशन रूम के दरवाजे की त चारों का अंदाज बता रहा था कि उन चारों का तालुक भी जुराइम की दुनिया से ही है उसलिम ये कमरे का दरवाजा खुलने की आवाज सुनाई गी और वो चारों ना सिर्फ हामोश हो गए बलके उनकी नजरे भी दरवाजे पर जम गई दरवाजे में से एक लंबे का चारों के खूबसरत और इंतहाई कीमती टूपी पहन रखी थी उस ओरत के अंदाज में बेपना चुस्ती और तेजी थी उसके चेहरे के जो हदोहाल एनक के बावजूद नजर आ रहे थे उनसे जाहिर होता था कि वो इंतहाई सख़गीर मकार और सफ़काना मिजज रखने वाली ओरत है वो चारों उसे देखते ही कुरसें से उठकरे हुए बैठो उस ओरत ने सखत लहजे में कहा उसकी आवाद में भी निस्वानी नोच की बजाए सखती और सद मोहरी का अंसर नुमाया था और वो चारों दुबारा कुरसें पर बैठ कर ऑरत ने भी हाली कुर्सी मीटिंग का क्या मकसद है औरत निसी तरह सखत और सद लहजे में उचारों से महातिब होकर कहा नो मादाम हमें तो सिफ यह इतला दे गई है कि एक हसूसी मीटिंग है जिसकी सदारत मादाम कायट करेंगी औरत के साथ बैठे वे एक लंबे तरंगे नोजवान ने कहा यह काइंड की कर रही है इसका इल्म हमें नहीं और ना हो सकता है क्योंकि इस ने करे लिये रास्वیल्ड को दर्में में डाला गया है वैसे रास्विल्ड का खसूसी धंदा असलेह की घिजारत है और इस मौहदे का तालूब भी असलेह से ही है बारहाल मुहतसर तोर पर ऐसा है कि एश्या की दो मालिक सागा लेंड और पकीश्या की रख्यानी सरहत पर एक पहारी टुबाम में दुबर्ध की कान दर्याफ्ट हुई उस कान का इलेक्टरानिक सर्वे कराने के लिए काईट इंटरनेशनल की हिदमात हासिल की गई उस इलेक्टेरिक सर्वे से एक हाथ पास सामने आई कि इस कान में एक इंतहाई नायाब और कीम्ती पत्थर लोगासा की वसी जहायद पाए गए है बारहाल ये टेक्निकल बाती थी जिनका हमसे कोई तालुक नहीं लेकिन इसकी हबर किसी तरह इस तर्दीम तक पहुंच रही जिसकी नुमाइंदगी रास फिल्ड कर रही है चुकि मेरे शोहर मिस्टर काईट का जुराइम की दुन्या से कोई तालुक नहीं वो टेक्निकल आदमी है लेकिन मिरा तालुक इस फिल्ड से है जिससे मिरा शोहर मिस्टर काईट भी वाकिफ नहीं लेकिन इस तर्दीम को मेरे मुतालिक और मिरे ग्रॉप के मुतालिक मालूमात हासी ही त्यूए रास फिल्ड के दगए मुझसे जाबता कायम किया गया और तफिली मुजाकरात के बाद हमारे दर्मार एक मौहिदा वजूद में आया जिसके मुताबक मैंने अपने शोहर की फिर्म की तयार करदा रिपोर्ट में से उस लुगासा के मिलने के अमकानात को हतम कराना था चुकि मिस्टर काइट से फिर्म के सर्वरा है असल आदमी डाक्टर आर्थर है जो मेरे जेरे असर है इसलिए ये कोई है मस्तना ना था डाक्टर आर्थर को मैंने हुकम दे दिया और जो रिपोर्ट फर्म की तरब से भिजवाए गी इसमें लुगासा के मुतालिक सिरे से कोई जिक्र ना था लेकिन ये मुआहिदा सिर्फ इस हद तक महदूद ना था बलकि असल मुआहिदा ये था कि हमने इस कान से लुगासा के जाहर को हासल करके रास फील्ड के हवाले करना था इस तरहां रास फील्ड ने हमें इतहाई खतीर रकम देनी थी लुगासा एक पत्थर है जिसकी मार्केट में तो शायद इतनी कीवध ना मिल जितनी साइंसी दुनिया में मिल सकती थी क्योंके रास फील्ड ने मुझे बताया था कि इस पत्थर से एक हसूसी हथियार तयार किया जाना मक्सूद है जिसे एए वेपन कहा जाता है बारहाल ये उनका दर्दे सर है हमारा नहीं हमें तो सिर्फ रकम से गर्स ही और रखनी पी चाहिए जनाचे मैं ने डाक्टर आर्थर को बाकाइदा तोर पर अपने साथ शामिल कर लिया और डाक्टर आर्थर इस मिशन में मेरा नंबर टू बन गया डाक्टर आर्थर ने इसकी बाकाइदा मनसूबा बन देखी डाक्टर आर्थर के मताबिक अगर लोगासा का एक टुक्रा दस्याब हो जाए तो उसकी मनसे कान बिसे लोगासा के तमाम जाहर को ज्यादा आसानी से वाज़ए किया जा सकता है बना दस्कादायों और तलाज में कई साल लग सकते हैं इस पर मिने से जोहरी और कीम्री पत्रों से दिल्चस्पी रखने वाले अफ्राद उर्यदारों से राप्ता कायम किया मुझे इतना मिले की काफरिस्तान के एक बहाड़ी लाके में रहने वाले एक आदमी के पास लोगासा मुझूद है यह आदमी कांकरी की शोबी से मुझालिक रहा और वेस्टन कामन की इस कांड में काम करता रहा जहां से इंतहाई महदूर मिदार में लोगासा दस्याब हुआ था इस आदमी का नाम रंधीर सिंग था और यह फोल मैं था और बुड़ा होने के बाद अपने अभाई कस्पे में चला गया उसके अपास लोगासा मुझूद था मैंने अपने एक हास आदमी को उसकी तलाश में बिजवाया लेकिन जब उसकी तलाश में दूसरे आदमी भीजे तब ये रिपूर्ट मिली कि मेरे आदमी ने लुगासा हासिल करके ख़द के साथ एक आम आदमी के हास सागा लेंड के दालूल अकूमत भिजवाया ताकि वहां मेरे हास आदमी को ये दे दिया जाए और वो मुझे एसाल कर दे क्योंकि उस बुड़े ने मेरे आदमी काउंट को ये बताया था कि इस जैसे दो और पत्थर वहां से कुछ दूर एक और कस्बे में रहने वाले अफराद के पास भी है वो उन्हें हासल करके दे सकता है लेकिन बाद में उस बुरी और काउंट दोनों की लाशें एक पहारी गड़े से मिली वो दोनों एक पहारी तोदे के अचानक खिसक जाने के वज़ा से उसकी जद में आकर हलाक हो गए थे लेकिन दालोलकुन में म morals में मेरे हास आद में काउंट का भेजा हुआ लुगासा भी ना मिला और उसे ये हबर भी ना थी कि उसे लुगासा भीजा गया है जब उसे हबर होई तो उसने तहकीकात की तो ये हैरत अंगीज इंकशाफ सामिया है कि लोगासा लेकर आने वाल आदमी बसके एक हादसे में हालाक हो गया उसकी जेब से एक डिबिया मिली जिसमें एक अजीब और गरी पत्थर था और साथ ही कोई हद भी था और ये डिबिया और हथ पोलीस के आला हकां को भी भीज़ दी गई जहां से वो पत्थर लिबार्टरी में भीज़वाया गया लेकिन जब इसके मुतालिक लिबार्टरी पाले कुछ मालूम ना कर सके तो उसे मजीद तहकीकात ली जहां एक्रीमिय के लिबार्टरी में भीज़वाया गया जहां इस पर तहकीकात हुएंग और उससे गएर अर्जी और किसी स्यारे से आने मुला पत्थर समझा गया और उसका नाम सागा लेंड के नाम पर सागा रग दिया गया लोगासा इंट जुर्पात में जाया होगा और एक्रीमिय के सागा लेंड वालों से दर्फवास की कि इस पत्थर के मजीद टुक्रे दर्याफ किये जाएं उनका हयाल था कि इस पत्थर का बड़ा टुक्रा शहाब साकिब की तरह का फिस्तान की उस पहाडी पर गिरा होगा और तूट गया होगा जिसका एक टुक्रा मिल गया है तो लादमन उसकी दूसरे टुक्रे भी दस्याब हो सकते हैं और इस लोगासा में ऐसी हासित मालूम की गईड़ी से मुआसलाग के दुनिया में कोई हैरत अंगेज इनकलाब लाया जा सकता है वो हद जो स्काउंट ने पत्थर के साथ मुझे बिज़ाया था चूकि हमारे ग्रुप के महसूस शाताल कोड में था इसलिए इस हाथ को कोई भी माहर कोड ना पड़ सका इस तरहां वो लोगासा की असलियत से और काउंट और मुझे से वाकिफ ना हो सके जब मुझे इन सारी तफसिलात पर मपनी रिपोर्ट मिली तो मैंने डाक्टर आर्थर से दुबारा इस मामले को डिसकस किया क्योंकि अब इस पत्तर की किसी ओर टुकरे के मिलने का कोई सकोब ना था लेकिन हम मिशन तो ना चौड सकते थे इस पर डाक्टर आर्थर ने नई मनसूबा बन्दी के मताबिक हमने इस कान से जब मुझे निकालने का ठेका हासिल करना था उसके बाद डाक्टर आर्थर की सरब्राही में वहां से जमूर्द के साथ साथ हुफिया तोर पर लोगासा निकाल कर जहां विजवाद दिया जाता स्कीम अच्छी और काबले अमल थी इसलिए उस पर कोशिशें शुरू हुई लेकिन पाकिशा और सागा लेंड दोनों हकूम तो उस पर रज़ामन ना हुई कि जमूर्द निकालने का ठीका किसी गयर मुल्की फर्म को दिया जाए वो अपने माहिरीन से ही उसे निकलवाना चाहती थी इस तरफ से मायूस हुई तो मैंने डाक्टर रासर के साथ मिलकर एक और मनसूबा बंदी की कि इस कान में एक मखसूस गैस के बंब मारे जाएं जिससे ये मखसूस साह की गैस पूरी कान तो क्या पहाडी के अंदर हर पत्थर के रहनों में पहल जाएगी उस गैस से कीमती जमूर्ट तो मुकमल तोर पर जाया हो जाएगा लेकिन उस गैस का असर लोगासा पर उल्टा पड़ेगा वो ना सिर्फ ज्यादा चमकदार हो जाएगा बलकि इस गैस की वज़ा से वो पहाडी पत्रों से वो बहुत अलाईदा हो जाएगा इस तरह उसे कठा करने और ले आने में आसानी होगी उस मखसूस गैस के बम इंतहाई कीमती है लेकिन मेरे लिए ये कोई मस्सला ना था इसलिए मैंने उनके हसूल की कोशिश शुरू कर दियो यूं समझ लो कि वो तक्वीबन मुहया हो गए है अब मस्सला था उसके अमल दरामत का और मैं अभी सोची रही थी कि उस पर अमल दरामत करने की प्लैनिंग क्या करूँ कि सागा लैंड से मेरे आदमे ने एक एहम इतला दी उसकी इतला के मताबग सागा लैंड के एहम सरकारी सीक्रेट एजेंट करनल फरीदी ने अपने हकोमत को एक तहरीरी रिपोर्ट दी है उस रिपोर्ट की एक कापी मेरे आदमे ने हासिल करके मुझे विजवाई है ये कागज उसी रिपोर्ट की कापी है इसमें जो एहम बात बताए गई है उसके मताबग करनल फरीदी ने पाकिश्या के किसी शक्स अली इमरान के जगे शाताल कोड़ पर ममने काउंट का वो हद पर लिया है और ये हद काउंट की तरफ से मेरे नाम यानि काईट के नाम है उसमें दर्ज है कि लोगासा मिल गया है भिजवाया जा रहा है मजीद तलाश जारी है उमिद है टुबाम में काम बन जाएगा और A.W. वजूद में आ जाएगा नमबर टू को इतला दे दी जाए नमबर टू से काउंट का मकसद डाक्टर आर्थर था क्योंकि काउंट डाक्टर आर्थर का ही हास आदमी था और उसे सारे मौाहिदे और हालात का इल्म था इस हच के लावा करनल फरीदी ने अपनी रिपोर्ट में दर्श हिया कि यगिनन कोई बेन लगवाम में मुजिम्टन ने उस लोगासा से ऐसा हत्यार तयार करने के फार्मूले पर काम कर रहे है इसे एवेपन या एब्जार्बिंग वेपन कहा जा सकता है इसके साथ कि उसने एवेपन के में इमकानी तफ्सील भी दर्श की है जिससे जाहिर होता है कि ये वाकई इंतहाई इंकलाबी और एहम तरीन हत्यार होगा आखर में करनल फरीदी ने तज्वीज पेश की कि ये ही पहतर है कि पाकिश्चा के माहिरें के साथ मिलकर फूरी तोर पर इसकान पर काम शुरू किया जाए और उसमें मुझूद लोगासा के जाहर को हासल करके तलफ कर दिया जाए ताकि उससे होफनाक हत्यार बनाए जाए बनाए जाने के अमकानाथ हत्म हो जाए और जब तक ऐसा ना हो इसकान के इंतहाई सहती से इफाज़त की जाए ताकि नमबर टूर वाली तंदीम से वहां से लोगासा किसी तरहा हासल ना कर सके मादाम काईट ने पुरी तफसी बताते हो वे कहा जिसे वो चारों हमोश बैठे सुनते रहे जब मादाम काईट हमोश हो गई तो एक आदमें बोल पड़ा मादाम मैं करनल फरीदी और उस अली इम्रान के मुतालिक जानता हूँ ये दोनों ही इंतहाई हतरनाक जासूस हैं अली इम्रान पाकिशा सिकर्ट सर्विस के लिए काम करता है जबकि करनल फरीदी अपनी तर्दीम बलैक फोर्स का इंचार्ज है उस आदमी ने इंतहाई संजीदा लहज़ में कहा होंगे जैकिब बारहाल काईट ग्रुप से ज़्यादा हतरनाक नहीं हो सकते मादाम काईट ने मूँ बनाते हुए इंतहाई सखत लहज़ में जवाब देते हुए कहा और वो आदमी हामोश हो गया इस रिपोर्ट के मिलने के बाद जो सुर्तिहाल सामने आई है उससे जाहिर होता है कि अब इस कान में काम करना हासा मुश्किल होगा और उसके लिए हमें मुकमल प्लैनिंग तयार करना पड़ेगी और मुकमल तन्जीम को वहां से ले जाना पड़ेगा और इस मकस्द लिए मैंने ये मीटिंग तलब की है मादाम काईड़ ने कहा मादाम मेरी एक तर्विष है एक और आदमी ने कहा हां खुल कर बताव काईड गूप के लिए मिशन इनतहा ही एहम है मादाम काईड ने कहा मादाम जैकिप के बात दुर सहे पाकिशा का अली इम्रान और सागालेंड का करनल फरीडी दोनों हतरनाक आदमी है और अगर ये दोनों इस कान के हिफाज़त के लिए खटे हो गए तो फिर वहां हमारे मिशन की काम्याबी इंतहाई मुश्किल होगी करनल फरीडी की रिपोर्ट से जाहिर है कि उन लोगों ने फोरी तोर पर वहां से लोगासा हासल करके जाया कर देना है इसलिए मेरी तज्वीज है कि हमारे तीन ग्रूप बनाए जाएं जिन में से एक ग्रूप सागालेंड जाकर करनल फरीडी को इस तरहां उलचाए कि वो कान की तरफ तवज़ा ही ना कर सके दूसरा ग्रूप पाकिशा जाकर उस इम्रान और पाकिशा सीक्रेट सर्वीस हो लजा दे ताकि वो भी करनल फरीडी की तरहां कान की तरफ फोरी मतवज़ा ना हो सके और तीसा ग्रूप कान पर काम करें और रहां से लोगासा हासल करके वापिस आ जाए इस तरहां ये मिशन आसानी से मुकमल हो सकता है उस आदमी ने इंतहाई संजीटा लहजे में कहा प्रिंस्टेन अगर तुम भी जाकी पी तरहां उन दोनों को हतरनाक कह रहे हो तो फिर तो ये लोग वागई हतरनाक होंगे यूकि मैं तुम्हारी मालूमात की काईल हूँ इस लहाँ से तो तुम्हारी तज्वीज बेहद मुनासिब है लेकिन उन दोनों को उलजाने के लिए भी तो कोई मिशन होना चाहिए उन्हें कैसे उलजाया जाए मादाम काईट में सर हिलाते हुए कहा मादाम कोई भी मिशन बनाया जा सकता है पिंस्टर ने जवाब दिया मादाम यही मिशन क्यों ना बना लिया जाए कि उस करिनल फरीदी और अली इमरान दोनों का हात्मा करना है यही लोग हतरनाक है अगर उनका ही हात्मा हो जाए तो सारा प्राब्लम ही हतम हो सकता है आर्थर ने कहा लेकिन करनल फरीदी और अली इमरान अकेले तो काम नहीं करते उनकी साथ तन्दी में हैegen अगर उन दोनों का हात्मा कर भी दिया गया तो वो ग्रूम काम करेंगे जैकिब ने कहा नहीं जैकिब असल आदमें ये दोनों है अगर ये दोनों का हलाक हो जाए तो समझो कि हमारा मिशन आधे से ज्यादा तो हुद बहुत मुकमल हो जाता है प्रिंस्टन ने जवाब देते हुए कहा ठीक है मदीद बखेडों में पढ़ने की बजाए ये ही बहतर है कि काई डुक्स तेज एक्शन के साथ उन दोनों का हात्मा कर दें और मेरे हयार में पहले उनका हात्मा हो जाए उसके बाद कानवला मिशन शुरू किया जाए और बैक वक्स दोनों की तरफ मतवज़ा होने की बजाए ये ज्यादा बहतर है कि पहले उस करनल फरीदी का हात्मा किया जाए क्योंकि ये मुझे ज्यादा अफ़ाल नजर आता है दोसरे आदमे अली अमरान के मतालिक तक मुझे कोई रिपोर्ट नहीं मिली और शायद उस करनल फरीदी से ज्यादा एहम भी ना होगा मादाम काईट ने कहा मादाम ये दोनों ही तेज है करनल फरीदी के मतालिक आपको रिपोर्ट मिल चुकी है हो सकता है ये अली अमरान उससे भी आगे बढ़कर कोई चक्कर चला रहा हो इसलिए बेहतर ये ही है कि बैक वक्त दोनों पर हमले किये जाए इससे नहीं दोनों अलाइदा अलाइदा उलच जाएगे जैकिब ने कहा क्या मतलब है आप सब का मादाम काईट ने बाकी लोगों की तरफ देखते हुए कहा जैकिब की तज्वीज दुरूस्त है मादाम फिर हमारे पास आदमियों की भी तो कोई कमी नहीं अगर बैक वक्त दोनों का कांटा निकल सकता है तो क्यों निकाल दिया जाए आर्थर ने कहा मादाम क्या मैं कोई बात कर सकता हूँ अचानक अब तक हमोश बैठे हुए एक आदमिय ने कहा और वो सुब चोंग कर उसे देखने लगे येस कार्बिन खुलकर बात करो तुम तो हुद हमोश बैठे हुए थे मादाम काईट ने उसकी तरफ देखते हुए कहा मादाम करनल फरीदी और अली इम्रान दोनों का गतल इतना आसान नहीं जितना ये साथ ही समझ रहे हैं आज तक बेश्मार मुझ्रिम तन्जीमों ने इस मिशन पर काम किया और आहर में दोनों के ग्रूप भी सामने आ जाएगा जबकि अब तक यकीनन ये लोग हमारे ग्रूप को जानते तक ना होंगे इसलिए मेरे हयाल में बेहतरीन हल यही है कि हम अपने असल मिशन पर पूरी तवज़ा करें इस मिशन की दोरान अगर ये दोनों मिशन पर काम किया है और मैं सागा लेंड और पाकिशा दोनों मुलकों में एक तंजीम के साथ तवील अर्से तक काम कर चुका हूँ जिससरहदी आलाके का दिक्रे किया जा रहा है वहां एक मादनियाती सर्वे का काम होता रहता है अगर हम किसी बेन लगवामी दारे के तहट इस इलाके में मादनियात के सर्वे का काम कानूनी तोर पर हासल कर ले तो वहां हम अपना कैम लगा सकते है उस कैम पर किसी को शक ना पढ़ सकेगा और लोगासा का हसूल उन लोगों के लिए उतना आसान भी नहीं जितना हमारे लिए है उनकी नदरों में एहमियत जमूर्द की है वो उसे बचाने की कोशिश करेंगे और लोगासा को जाया कर देंगे जबकि हमारे लोगासा एहम है और हम जमूर्द को जाया भी कर सकते हैं इस कैम की आर्ड में हम किसी भी वक्त किसी भी वक्त वहां अपना काम दिखा सकते हैं कार्बन ने तेज लहजे में कहा अरे वेरी गूड कार्बन तुमने मेरा बहुत बड़ा मस्साला हल कर दिया है मैं अब तक इसी पॉइंट पर उल्जी हुई थी कि इस लाके में अपनी मौजूदी का क्या जवास पैदा करूँ क्योंकि बारहाल अगर वहां कब मुकामी मेकब भी कर ले तब भी हमें मुकामी जबान नहीं आती और हम मुकामी रस्म और रिवाज और बूद और बाश्च से भी वाकिफ नहीं है अर्बता ये सर्वे वाले काम में आसानी से कर सकती हूँ ऐसे इदारों में मेरे आदमी मुझूद हैं जो इंतहाई आसानी से किसी भी मुल्क में या दोनों मुल्कों में सर्वे का काम कर सकते हैं ओके ठीक है अब मीटिंग बरहास मैं इन ममालिक में सर्वे का काम लेने की कोशिश करते हूँ जैसे ही ये काम मुकमल हुआ मैं बाकाइदा इस इदारे के लोगों को लेकर वहां जाओंगी और उस इदारे में काइट ग्रूप भी मोजूद होगा मैं हुद साथ जाओंगी डाक्टर आर्थर को भी साथ ले जाएंगे इस तरहां वो लोग वहां हिफादत करते रहेंगे हम अपना मिशन आसानी से मुकमल कर लेंगे मादाम काइट ने मुसरत भरे लहजे में कहा और उन सब ने असबात में सर हिला दिये मादाम काइट ने कहा फिर वो उठ खड़ी हुई उसने सामनी रखा हुआ कागज दुबारा अपनी जैकेट की जेब में रखा और फिर तेज गदम उठाती दरवाजे की तरफ बढ़ गई इमरान मेज पर एक नक्षा फिलाए उस पर जुका हुआ था चाई की प्याली सामने रखी ठंडी हो रही थी चाई तो पी लिगे फिर आप कहेंगे ठंडी हो गई है गर्म कर दो सुलिमान ने दरवाजे पर आकर कदरे तेज लहजे में कहा उठा कर ले जाओ उसे और फुद पी लो इम्रान ने इसी तरह सर जुकाए कदरे सखत लहजे में कहा तो सुलिमान हमोशी से आगे बढ़ा और चाई की प्याली उठा कर इसी तरह बगएर कोई बात की वापिस चला गया वो समझ गया था कि इस वक्त इम्रान गोरो फिक्र के मूड में है और इस मूड में वो फाल तो बात करने का आदी नहीं इम्रान हाथ में मुड़ूद पैंसल से नक्षे की मुछिव जगों पर निशानात लगा रहा था कि अचानक साथ तके हुए टेलीफोन की घंटी बजू थी सुलिमान फोन उठा कर दूसरे कमरे में ले जाओ इम्रान ने तहाई तेज लहजे में कहा जी बहतर सुलिमान ने फोरन ही आते हुए कहा फिर वाकई फोन पीस उठा कर उस कमरे से चला गया लेकिन चंद लम्हों बाद दुबारा फोन पीस उठाए वापिस आया अब उसका रिसीवर उसके दूसरे हाथ में था करनल फरीदी सहाब का फोन है सुलिमान ने मोदबाना लहजे में कहा तो इम्रान चंग पड़ा अरे अच्छा इम्रान ने चंग कर सर उठाते हुए कहा और फिर सुलिमान के हाथ से रसीवर ले लिया जनाब पीरों मुश्य सहाब अपने मुरीदे हाथ का अदब भरा सलाम कबूल फरमाईए इम्रान ने मुस्कुराते हुए कहा इम्रान तुमने यकिनन इस लोगासा या सागा पर मजीद काम किया होगा मैं उसकी तफसिल पूछना चाहता हूँ करनल फरीदी ने इंतहाई सख्त और संजीदा लहजे में कहा काम करके मेरी जूती तूट गई सुलिमान की जूती पहनी तो पता चला कि वो पहले ही तूटी पड़ी है और उसने मेरी नई जूती पहन रखी है लेकिन इसके बावजूद हालत ये है कि सिर्फ एक जोहरी ने एक रुपे का नोट दे कर सलाम किया शायद हातम ताय के कबीले का फर्द होगा वरना बाकी तुमाम जोहरी ने तो माते तक हाथ ले जाने की भी तकलीफ गवारा ना की इम्रान ने बड़े रोहान से लहजे में कहा मैंने तुम से ये नहीं पूछा कि तुम अपने कारुबार की तफसील बताना शूरू कर दो मैंने तुम से लोगासा के बारे में पूछा है दूसरी तरफ से करनल फरीदी के मुस्कुराते हुई आवास सुनाईजर इम्रान उसके हुबसूरा शुक्रे पर बे एहचार खिल खिला कर हस पड़ा मुरीद बेचारी ने अर्दुद क्या करना है मैंने तो उसने तो पीरो मुष्च्ट की ही पैर्वी करनी है बारहार में बात लोगासा की ही कर रहा था उसका फोटो उठाए में मारा मारा हर जोहरी के पास पहुंचा ताके कम असकम पता तो चले कि कितनी कीमत मिल सकती है अगर फायदा नदर आए तो टुबाम की कान पर मेहनत की जाए नतीजा वही निकला जो मैंने पहले बताया है एक साहब ने फोटो पर एक रुप्या रखकर जान चुडा ली बाकी सबने सिर्फ हाथ हिलाने पर ही एक्तफ़ा किया इमरान की दुबान चल पड़ी उसने मुरीद के हवाले से करनल फरीदी के हुबसरत फिक्टर को वापिस उसी पर लोटा दिया था मतलब है कि तुम कान से लोगासा हासिल करने का प्रोग्राम बना चुके हो करनल फरीदी में इंतहाई संजीदा लहजे में कहा अगर आप मुनाफ़ कर जकीन दिला दें तो बेकार रहने से यही बेहतर रहेगा इमरान ने मस्कुराते हुए कहा इमरान मैंने अब तक जो तहकीकात की है उसके मताबिक ये मालूम हुआ है कि हेर स्काइट इंटर्नेशनल में काम करने वाला एक माहिर डाक्टर आर्थर इस सारे मामने में मुलविस है लेकिन वो भी नमबर वन नहीं हद में जिस नमबर टू का हवाला था चायद उससे मुराज यही डाक्टर आर्थर ही है पहले मेरा हयाल था कि फरम का मालिक मिस्टर काइट भाहरास इसी में मुलविस है क्योंकि हद उसी के नाम था लेकिन मिस्टर काइट के बारे में जो रिपोर्ट मिली है उस ते जाहिर होता है कि वो सीरे से स्लाइन का आदमी ही नहीं चनाचे मैंने डाक्टर आर्थर की बारे में तफसीली तहकीकात कराई तो एक नई बात सामने आई कि मिस्टर काईट की बीबी मिस्स काईट से डाक्टर आर्थर का मेल जोल बेहर्ज ज्यादा है ये मेल जोल भी अभी ही हाल ही में बड़ा है वरना पहले ऐसा ना था इस पर मैंने उस मिसçिस काइट जी से मादाम काइट कहा जाता है पर तवाज़ा मुर्टिकस की तो ये मालू हुआ के मादाम काइट ने हुव्या तूर बर एícia जुरायम पेशा तन्ζीम बना रहा है जुरायम काइट बूप कहा जाता है इस दुप में सिर्फ आम जुराइम पेशा अफराद ही शामिल नहीं बलकि इसमें मुख्लिफ ममाली की सीक्रिट सर्विसी से निकाले गए सीक्रिट एजन भी शामिल है इस दुप में दर्ज ये बात खुल गए कि हद दरासल मिस्सर काइट के नाम नहीं बलकि मादाम काइट के नाम लिखा गया है हद भीजवाने वाले के मुटालिक भी तहकीकात मुकमल हो गई है ये शक्स काउंट के एक पहारी तोधा गिरने से हलाक हो गया और उसकी लाश को लावारी समझ कर दफना दिया गया लेकिन उससे जो सामान मिला उसमें एक ऐसी डायरी मिली जिसमें अंधरा जात उसी शाताल कोड में लिखे गए थे क्योंकि कोड के नाम का मुझे इल्म हो गया था इसलिए मैंने अपने जराय से उसका हल तलाश किया इस डायरी से भी ये बास सामने आई है कि उस काउंट नामी आदमे का तालुब भी डाक्टर आर्थर से था करनल फरीदी ने मेरी रिपोर्ट देते हुए कहा मेरी तो दो जूटियां ही टूटी है लेकिन आपकी रिपोर्ट सुनकर मुझे एहसास हो रहा है क्या आपने तो जूटियों की पूरी दुकान ही तोर डाली होगी बारहाल इस रिपोर्ट मेरी तरफ से इजासा कर लें कि मादाम काइट अपने ग्रुप समय जिसमें डाक्रिद आर्फर भी शामिल है बादियां की तलाश में निकल चुकी है इस लुप का काम इंतहाई कीमदी पत्थरों को तलाश करके उने हासिल करना और फिर बैलल अक्वामी मार्खेट में उनसे खतीर रकम हासिल करना है उसे यकिन लोगासा के बारे में ये रिपोर्ट मिल चुकी होगी कि उसके मुझालिक हकुमत सागा लैंड होश्यार हो चुकी है इसलिए उसने उसका पीछा छोड़ दिया या फिर दूसरी बात ये कि जिस पर हार्ट स्टोर ने तफज़ा मुझा कर दी हो उसे घबरा कर निकामों जैसे अफरीकी मुल्क में चुपना ही पड़ता इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा मुझे यकीन था कि तुमने लागमन उसके काम किया होगा लेकिन ये सारी तफ़िल तुम्हें बताने का ये मकस्द ना था कि तुम उससे वाकिफ नहीं हो बलके इसका मकसद ये था कि मादाम काईट का ये मिशन अपना ना था बलके बैनल अक्वामी तोर पर असलाहा डील करने वाली तंदीम रास फिलिलियों से ये मिशन दिया था और रास फिल्ड इस मिशन में मिडल मैंग के गिर्दार अदा कर रही है करनल फिरीदी ने मुस्कुराते हुए कहा अरे ये वाकी मेरे लिए नई बात है इमरान ने चोंकर कहा और अब ये भी बता दू कि रास फिल्ड को ये मिशन एक पुरसरार तंदीम बलक थंडर ने दिया है इस मिशन के पीछे असल तंदीम बलक थंडर है और मुझे ये भी इल्म है कि बलक थंडर के एजेंट पहले भी पाकीशा में काम करते रहे है शायद इसी वज़े से इस बार बलक थंडर ने इस मिशन के लिए अपने एजेंट प्राहिरास बिज़ाने की बज़ाए इतनी लंबी गेम खेली है करिनल फरीदी ने कहा और इमरान के चेहरे बश्यदी इहरत की आसार नुमाया हो करिनल साहब आपने माकी मुझे से ज़्यादा इस मिशन पर काम किया है और अब आपके बातों से मैं इस नतीरे पर पहुंचा हूँ काउंट के अलाकत और लुगासा के साइंसदानों के सामने आ जाने के बाद लाजमन ब्लैक थंडर ने मादाम काईड को अलाइदा कर दिया होगा इसलिए वो अपने गृप समेट ने कामो चली गई है लेकिन ब्लैक थंडर गैसी तंदीम इतनी जल्दी इसके दर रहे मिशन से हाथ नहीं उठाती इसलिए लाजमन वो अब यातुब राहिरास या पिर किसी और जरीय से इस मिशन को मुकमर करने की कोशिश करेगी पहले मेरा प्रोग्राम ये था कि दो या तीन एजन्टों को टुबाम में काम करने वले माहिरीन के ग्रूप में शामिल करा दिया जाए वो वहां निग्रानी करेंगे जरूरत पढ़ने पर मैं बाकी टीम समेट वहां चला जाओंगा लेकिन अब बलेक थंडर के सामने आने पर अब मुझे हुद वहां जाना होगा इमरान इस पार इंतहाई संडीदा लेजर में कहा लेकिन मस्सला ये है इमरान के जमूर्द की कान का काम एक दो माह में तो मुकमल नहीं हो सकता ये तो सालों का काम है ना जाने कितने तबील अर्से तक वहां से जमूर्द निकाला जाता रहे क्योंकि रिपोर्ट के मताबिक कान बहुत वसी है हम वहां कब तक बैठे रहेंगे करनल फरीदी ने कहा आपके बाद दूस्त है इसलिए तो मैं वहां अपनी एजिन्स भीज़ा रहा था इस तरह लोगासा हासल कर लेना है इमरानी जवाब दिया तो इसका हल यही हो सकता है कि जमर्स कि इस कान को बंग कर दिया जाए और उसकी गिज़ साइंसी हफास्थी हसार काइम करा दिया जाए ताकि उसके मरद से जब भी बलैक थंडर यहां काम चुरू करें हमें उसका इल्म हो जाए और हम उस पर तूट पड़ें करनल फरीदी नहीं ना जाने मूं किस किसम कर साइनसी हथ्यार इस्तमाल करें इसलिए मेरा हयाल है कि हमें उस साइनसी तोर पर तेजी से काम करके इस कान से लोगासा हासिल कर लेना चाहिए लोगासा की हिफाज़त करना मुश्किल काम नहीं होगा मैंने सिलस्ले में काम किया है मैंने सरदावर से भी इस बारे में तफसीली गुफटगू की है और इसके लिए हमने ये तेह किया कि इस कान के अंदर ऐसे आलाग पहुंचाए जाए जाएं जो नेक्टराम मेगनेट को इस्तमाल कर सके नेक्टराम मेगनेट में ये हासित मुझूद है कि उसके लेहरे लोगासा में रिजब हो जाने के बाद जब रियक्शन करेंगी तो लोगासा पत्रों में खुद बहुत जाहिर हो जाएगा उसके बाद उसे निकालना बेहद आसान रहेगा इमराण नेक्टराम मेगनेट के लिए तुबाम के गेड़ मुकमल मकनाथिसी मे canyon कायम करना पड़ेगा इसके बगए तो नेक्टराम मेगनेट काम ही ना करेगा करिनल फिरीदी ने कहा जी हाँ आपके बात दुरूस्त है इसलिए तो मैं नक्षा सामें रखे उस पर मगस खपाई कर रहा हूँ ताके सही अंदाज में मकनाजी सी जोन तैयार कर सकूँ इमरान ने कहा ओके इसका मतलब है कि मैं मुतमाइन हो जाओं करिनल फिरीदी ने थमय आंबरें उन्दाज में कहा बस आप अपने मुझीत के हाख में दवाएं हैड करते रहा करें इम्रान ने कहा और करनल फिरीदी बे इहत्यार कहका हम मारकर हसा और फिर हुदाहाफिस कहकर उसने रापता हतम कर दिया जाने भी मुस्कुराते हुए रसीवर रख दिया और दुबारा नक्षे की तरह मतवज़ा हो गया टेली फोन की घंटी बच्ते ही कुरसी पर बैठी हुई मादाम काईट ने चोंकर हाथ बढ़ाया और रसीवर उठा लिया येस मादाम काईट ने सर्द लहजे में कहा राजम भूल रहा हूं मादाम और राजम तुम कैसे फोन किया मादाम मुझे इतला आत मिली है कि तुम अपने रूम के साथ पाकिशा जाकर वहां से लोगासा हासल करने का प्रोग्राम बना रही हो राजम इसी तरह हम भराय हुए लहजे में कहा दुरूस देतला है मैंने इसके लिए एक साइंसी अंदाज अपनाया है हम वहां जाकर कान के अंदर ऐसी गैस पहला जाएंगे जिससे लोगासा हुद बहुद बाहरा जाएगा इसके लिए मैंने बिल्कुल मुन्फरी स्कीम बनाई है मैंने वहां माद्मियाती सर्वे के लिए हकुमत पाकिशा से बाकारदा ठेका हासल किया है अलबर्ट एंड कंपनी के नाम से ये माद्मियाती सर्वे की पूरी दुनिया में काबल एत्माद फर्म है लेकिन अब अलबर्ट एंड कंपनी के स्टाफ के साथ मैं और मेरा ग्रूप भी शामिल होगा इस तरह हम वहां मश्कूफ ना हो सकेंगे और इत्मनान से अपना काम सर अन्जाम दे सकेंगे मादाम काइट ने मुसरा नगए लेज़े में कहा मादान इस तंदीम के ले मने तुम से मौह किया था इस तंदीम ने मुझे इतला दी है के मादाम काईट और इसके ग्रूप से मुतारिक सागा लैंड के करनल फरीदी ने अपनी हकोमत को एक होफ्या रिपोर्ट दी है जिसमें उसने बताया कि सारे खेल के पीचे मादाम काईट का ग्रूप है करनल फरीदी को ये भी इल्म है कि तुम ये सारा खेल डाक्टर आर्थ समझ सकते हो कि तुम्हारी इस प्लैनिंग का क्या नतीजा निकलेगा जाजम ने इसी तरह भड़ाय हुए लहजे में कहा या फिर शायद उसका मखसूस लहजा था अगर तुम काउंट वाली बात का हवाला ना देते तो शायद मैं तुम्हारी बात पर यकीन ना करती लेकि तो ये कि तुम्हारे साथ माहिदा मनसूफ कर दिया जाए क्योंकि तुम सामने आ गई हो इस मिशन में तुम्हारा इंतहाब इसलिए किया गया था कि तुम्हारे मुटालिक पाकिश्या या फिर सागा लैंड में कोई ना जानता हो लेकिन अब ये सुर्ते हाल नहीं वो तन और चानक अपने मिशन में ऐसी तबदिली लाओ कि जिसका इल्म तुम्हारे इलावा और किसी को ना हो सके इस तरहां करनल फरीदी को इसका इल्म ना हो सकेगा इसके लिए मेरे जहन में एक तरीका आया है वो ये कि तुम अपने ग्रूप को साथ लेकर अफरीका के दूर द वहां भर पूर एक्शन करो वहां मुझू सब अफरार को कतल करके और फोरी तोर पर उसकान को तबाह करके उसमें से डिसकादर लोगासा मिल सके हासल करके वापिस आजाओ तब तो ये मिशन मुकमल हो सकता है वरना नहीं राजिम ने कहा ठीक है मैं समझ गई वागई ऐसा ह होना चाहिए मैं अब उसकान को तबाह करके वहां गैस पहला दूगी और फिर मख्सूस मशीन डी के जरीए वहां से लोगासा हासल करके वापिस आजाओंगी अगर ऐसा हो तो ये मिशन ज्याता से ज्याता दस घंटे में मुकमल हो सकता है लेकिन वापती के वक्त मसायल का स हर नए आदमी को बाकाइदगी से चेक करती रहती है अबलता वापस में तुम काफरस्तान में जाओ और वहां तिसमानिया के सफारत के सफीर के हवाले लोगासा कर दो और फिर इतमिनान से आ जाओ तुम्हारे लाप काफरस्तान वाली कोई एक्शन ना ले सकेंगे राज़ ने कहा ठीक है ऐसा ही होगा तुम अपनी तंजीम को मेरी तरफ से के दो कि ज्यादा से ज्यादा एक हफ़ते के अंदर लुगासा तसमानिया के सफीर तक पहुन जाएगा मादाम काइट ने तहाई पुरे इतमाद लहज़े में कहा ओके बारहाल पाकिशन में भी तुम्हें के तासुरात नुमाया थे उसके लिए वाकर ये इंतहाई सद्मे वाली बात थी कि उसके हाथ साद्मियों में से यकिनन कोई ऐसा आदमी शामिल है जो गदारी करके राज बाहर पहुन चा रहा है और अब वो साद्मे की तलाश करना चाहती थी क्योंकि अगर वो आदमी साम करने शुरू कर दिये एंटनी बूल रहा हूं जाबता काइम होते ही दूसरी चरफ से एक आवाज सुनाई दी मेरे पास आ जाओ मादाम ने देज लहजे में कहा और फिर रसीवर रख दिया एंटनी इसके हैड़कौाइडर का हास आदमी था और मादाम कायट उसकी इसलाहि को इस्तमाल करने का फैसला किया था तक्रीबन पांच मिनट बाद दर्वाजे पर दस्तक की आवाज सुनाई दी येस कमिन मादाम कायट ने तेज लहजे में कहा दूसरी लहजे में कहा येस मादाम हुकम फरमाईए एंटनी ने सर्ट जुगाते हुए कहा और मादाम ने उस दस्तिक से सारी बात बता दे दाम इससे तो साफ जाहिर होता है कि आपके इंधाय करीबी साथियों में से एक गड़ारी कर रहा है एंटनी ने सरह लाते हुए कहा हां और अब तुमने उस गड़ार को ना स्रीफ तलाश करना है बलके उसका कोई सबूत भी होना चाहिए मैं स हसूसी मीटिंग में शरीक चारों सब चीज़ को उन्हें मेरे वहां मीटिंग में ही बताया था मादाम ने जवाब दिया और उस मीटिंग के दोरान आप में गैस और सर्वे वाली बात भी थी एंटनी ने कहा हां वहां तफसीली डिसकेशन के बाद ये प्लैनिंग बनी थी मादाम में जवाब दिया तो फिर मादाम इस हसूसी मीटिंग से पहले कायल उसके अध़ दार को है वरना करिनल फरी डिस रिपोर्ट में गैस और मादियारी सलवे का धिर्ज़ जरूर करता लेकिन लाज़न के बकोल उन बातों का धिर्ज़़ नहीं है सिर्फ इतनी बात की रिपोर्ट दी गई है कि मैं कि उसमें मादाम और उसका ग्रूप काम कर रहा है और डाक्टर आर्थर उसमें शामिल है काउंट डाक्टर आर्थर का आदमी है उसका मतलब है कि ये बात डाक्टर आर्थर के किसी राज़दार के जर्गे लिख हुई है आपका ग्रूप और साथी इस मामले में साफ है एंट्री ने कहा इन डाक्टर आर्थर तो इंतहाई तनहाई पसंदा आदमी है वो तो किसी से बात ही नहीं करता उसका राज़दार कौन होगा वही एकाउंट उसका हाथ दोस्ता वो वैसे ही मर चुका है मादाम ने कहा आप डाक्टर आर्थर से ये सारी बातें क्या फोन पर करती है एंट्री ने चनलमे हामोश रहने के बात पूछा नहीं मैं हुदूस की रहाइस गापर जाती हूँ वो गहर शादी शुदा आदमी है और मुलाजिमों के साथ अकेला रहता है मादाम ने जवाब दिया उसके पास कितने मुलाजिम हैं एंट्री ने पूछा सिर्फ दो है एक तो बुरा सा आदमी है जबकि दूसरा जवान है मादाम ने जवाब दिया उन दोनों के नाम और हुलिये एंट्री ने पूछा बुड़े का नाम आस्टर है जबकि दूसरे का नाम डैविड है मादाम ने जवाब दिया और उसके साथ उसने उन दोनों के हुलिये भी बता दिये क्या आप उस डैविड से मेरी बात करा सकती है फोन पर एंटोनी ने कहा उससे क्या होगा मादाम ने मू बनाते हुए कहा मैं आप पर साबित कर दूँगा कि डैविड ही वो गंदार है जिसे आप तलाश कर रही है वो राक्टर आर्थर और आपके दरम्यान होने वाली गुफ्तगू बाकार्दा फ्रोहत कर रहा है एंटोनी ने कहा अरे तुमने ये नतीज़ा कैसे निकाल लिया मादाम ने हैरत भरे लहजे में कहा इसलिए मादाम कि डैविड कर जो हुलिया आपने बताया इस हुलिया के आदमे को मैंने गुजशता दिनों एक होटेल में का आदमे के साथ अलाहिता में इस पर बैठे बड़ी सर्गोशियों के अंदाज में बातें करतें देखा है उसका अंदाज ऐसा था कि मैं समझ गया कि मुझे कोई हास रास की बात कर रहा है लेकिन चुके मैं उसे जानता ना था इसलिए मैंने मजीद दिल्चस्पी ना ली अलबलतर जब वो दोनों ओटकर मेरे करीब से गुज़े तो मैंने उस आदमी की एक बात सुनी वो अपने साथी को फिलिप के नाव से पुकार रहा था और उसने ये कहा रकम कल मिल जाएगी जिस पर फिलिप ने कहा तुम फिक्र ना करो इस तरह उन दोनों की आवादे मेरे जहन में मुझूद है एंतुनी ने कहा ठीक है मैं बात करा देती हूँ मादाम ने हून चबाते हुए कहा तेरी आप सिर्फ नमबर बता दीजिए बात में हुद ही कर लूँगा मैं फिलिप की आवाद में इससे बात करता हूँ इस तरहा लाजमन बात खुल जाएगी और सबूत मीं मिल जाएगा पर नहों सकता है कि वो होशार हो जाएगर फिर हात ना आए एंतुनी ने कहा और मादाम ने इस बात में सर हिला दिया फिर उसने सामने पढ़े हुए टेलीफोन का रसीवर उठाया और तेजी से नंबर डायल करने शुरू कर दिये साथ यूसे लाउडर का बटन भी आन कर दिया येस एक जवान से आवाज सुनाए थी और आवाज सुनती और फ्लिप तुमने जहां फून क्यों किया दूसरी तरफ से डेविड ने बुरी तरह चोंकते हुए कहा एक हबर है तुम्हारे मुतारिक मादाम कार्ट को मालूम होने वाला है कि तुम उसके राज लीक आउट करते हो एंतुरी ने इसे तरह करकर आती हुए आवाज में कहा ये क्या कह रहे हो तुम ये कैसे मुम्किन है तुम्हारे इलावा तो मैंने आज तक इस सिल्सले में किसी और से बात ही नहीं की डेविड ने इतहाई खरासन से लहजे में कहा उसकी आवाज से शदीद होफ नुमाया था बारहाल घबराओ नहीं अभी मादाम तक ये बात नहीं पहुंची और मुझे इल्म हो गया मैंने उस आदमी का हात्मा कर दिया उस आदमी ने हमारी बात चीज सुन ली बारहाल अभी राज लीका उठना होगा इसलिए मैंने पहले कहा कि मादाम को इल्म होने वाला था जो अब ना हो सकेगा एंथनी ने कहा ओ थैंगार वरना वो जालिम औरत तो मुझे कच्चा चबा जाती क्या तुम्हें यकीन है कि उस तक बात नहीं पहुंची डैविड ने कहा इसी तरह यकीन है इस तरह तुम से बात कर रहा हूं डोंट फरी एंथनी ने कहा ओके फिर आज रात रकम पहुंचा रहे हो नई हबरे हैं मेरे पास इंतहाई नई ऐसी कि तुम सुनकर हुश हो जाओगे डैविड ने कहा ठीक है पहुंचाएगी रकम एंथनी ने जवाब दिया और डैविड की तरह से ओके की आवाज सुन दे उसने हाथ बढ़ाकर रसीवर प्रेडल पर रख दिया उसके चेहरे पर कामयाभी के तासिरात दुमाया थे वेरी गुड एंथनी तुम बागी बासलाहियत आदमी हो तुमने मुझे एक बड़ी परिशानी से निजात दिला दी है वरना मुझे उस डैविड पर तो किसी तरह शक ही ना होता अलब बतर मैं अपने हाथ साथमें के बारे में मश्कूक रहती तुम में नाम के काबिल हो मादाम ने इस बार मस्कूराते हुए कहा फिर मेज की दरास कुरकर उसने बड़े नोटों के गड़ी निकालकर बड़ी लापरवाही के अंदाज में अन्थनी के आगे फेंग दी ये ले जाओ और रात को हूँ बैश करो मादाम ने कहा बहुत शुक्रिया मादाम आब बागी कदर शनास है एंथनी ने इन थाए मुसर्ण भरे लहजे में कहा और नोट उठाकर उसने बड़े मोदमाना अंदाज में सलाम किया और तेजी से दर्वादे की तरफ मुर गया उसके कमरे से बहाद जाने के बाद मादाम ने लाउडर का बटन आफ किया फिर रसीवर उठा कर नमबर डायल करने शुरू कर दिये येस डिक्सन स्पीकिंग एक भानी और क्रहत आवाद सुनाई दी मादाम काईट भूल रही हूँ डाक्टर आर्थर के मुलादिम डैविट को जानते हो येस मादाम अच्छी तरह जानता हूँ डिक्सन ने जवाब दिया वो गद्दार है मेरी और डाक्टर आर्थर की बातें जाकर किसी फिल्प नामी आदमी के पास रोहत करता है तुम जाकर पहले उस स्लिप के बारे में तफसिलात मानूम करो फिर उसे गोली से उड़ा दो उसे बास लिप का हाथ मा कर दो और मुझे रिपोर्ट दो कितने दिर में ये दोनों काम हो जाएंगे मादाम काईट ने कहा मादाम ज्यादा से ज्यादा एक घंटा लगेगा दूसी तरफ से डिक्सन ने मुतमें लहजे में कहा ओके मादाम काईट ने कहा और हाथ बढ़ा कर क्रेडल दबाया और एक बर फिर नमबर डायल करने शुरू कर दिये कार्बिन स्टीकिंग मादाम ने तेज लहजे में कहा और बगर दूसी तरफ से बात सुने उसने रसीवर क्रेडल पर रखा और उसकर वो एक साइट रख पर रखी हुई अलमारी की तरफ बढ़ गई उसने अलमारी के पट खो ले तो पूरी अलमारी दहाए कीमती शिराव की बोतलों से भरी पड़ी थी मादाम ने एक बोतल उठाई और सबसे उपर वाले हाने में रखा हुआ एक गलास उठाकर वो वो वापिस कुर्सी पर आ बैटे और उसने गलास से बहरा और आसा ऐसा उसकी चुस्कियां लेना शुरू कर दी अभी उसका गलास साधा हुआ ही था कि दर्वाजे पर दर्स तक हुई येस कामिन मादाम ने कहा दूसरे लम्हें दर्वाजा खुला और एक ठोल गिसम का लंबा तरंगा आदमी अंदर दाहल हुआ अलबता उसके चेहरे पर सखती और सर्द मोहरी नुमाया थी बैठो कार्बन मादाम ने कहा और कार्बन सर हिलाता हुआ सामने रखी हुए कुरसी पर बैठ गया क्या भी ना पसंद करोगे मादाम ने पूछा मेरी शराब में कोई हास पसंद नहीं है मादाम जो मिल जाए कार्बन ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया अलमारी में हर किसम की शराब मुझूद है जो जी चाहे उठा लो मैंने तुमसे इंतहाई एहम बाते करनी है और मुझे मालूम है कि जब तक तुम्हारी खोपी शराब से भरी हुई ना हो तुम्हारा जहन काम ही नहीं करता मादाम ने कहा और कारबन मुस्कुराता हुआ उठा और उसनलमारी से एक बड़ी सी बोतल उठाई और वापिस आकर कुर्सी पर बैठ गया उसने बोतल खोली और उसे बाहरास मूंसे लगा लिया दो तीन लंबे घूंट लेकर उसने बोतल मेज पर रग दी अब उसके चेहरे पर हल्की सी चमक भराई थी येस मादाम अब मेरा जहन काम कर रहा है कारबन ने कहा और मादाम ने पहले तो से राजम की काल के मुतालिक तफिल से बताया फिर डैविड के मुतालिक और कारबन होड बींचे हामोश बैठा सुनता रहा तो मुझे बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए मैं रास विल्ड और असल तंजीम पर ये बात साबिक कर देना चाहती हूँ कि मादाम ग्रूप नामुम्किन को मुम्किन बना सकता है मादाम इस सखत लहजे में कहा यह मादाम रासम की ये तज्वीज पहले के पहले हम निकाम हो जाएं फिर वहां से चुपकर पाकिशा जाएं अब इसलिए बेकार हो चुकी है कि गदार अपने अंजाम तक पहुँच गया है वैसे भी करनल फरीदी और अली इमडान दोनों अफ्रियत है ये जिस काम के पीछे लग जाएं फिर वक्त जाया नहीं किया करते और अब जब क्यों नहीं हमारे मुतालिक इल्म हो चुका है अब देर हमारे ही लुकसान दे साबित हो सकती है ये लोग इंतहाई तेजी से काम करते हैं सिर्फ इसी तरह हम कामयाद हो सकते हैं कारबन ने जवाब देते हुए कहा लेकिन ये मिशन ऐसा नहीं कि हमने जाकर किसी एक आदमे को कतल करना है अरे ये साइंसी मिशन है कान अभी बंद है उसके तलाज फिर उसे बमों से उड़ा कर खोलना उसके बाद उसमें मखसूस गैस फेलाना फिर लोगासा को जमा करना और फिर वापसी अरे ये से भासर तवील और पेचीदा काम है मादाम ने कहा क्या इसमें कोई हैवी मशिनरी इस्तमाल होगी कारबन ने पूशा अरे नहीं महस्तोस Anyways के कैपसूल में ने मुहीया कर लिया है बागे काम डायनमेट बम करेंगे पतालोगासा लोगासा को कटा करने में कोछ वक्ष वक्त लगजाएगा लेकिन गैस के उन गैपसूल और डायनमेट बमों के दूसरे मुल्क में आम तरीके से तो तो नहीं लाया जा सकता पहले तो मेरा हयाल था कि मैं सर्वे के सामान में छुपाकर ले जाओंगी लेकिन अब सर्वे वाला मस्टला तो मैंने जहन से निकाल दिया है इसमें तो तवील वक्ड़कार है माधाम अब कितने आदमें का गृर्प लेकर जाना चाहती है और ग्रुप को आसानी से पाकिशा ले जा सकता हूँ हम यहां से आरान जाएंगे वहां एक ऐसा आदमी मुझूद है जो रकम लेकर हमें इंतहाई मेफोज अंदाद में पाकिशा में दाहल करा देगा वहां से हम सीधी उसकान वाली पहाड़ी पर पहुंच जाएंगे और मिशन शुरू कर देंगे लेकिन मेरी एक तज्वीज है अगर आप उससे इत्तफाक करें कार्बन ने कहा कौन सी तज्वीज माधाम ने शोंकर कहा आप राजम वाली तज्वीज पर बजाहर अमल कर डाले सरहां कोई फर्क नहीं पड़े गल्बता राजम और वो असल तज्वीज मुतमाइन हो जाएगी हम निकामों चार्टर तयारे से जाएंगे फिर फूरण ही वहां से दूसरे चार्टर तयारे के जरिये आरान की तरफ रवाना हो जाएंगे फिर इस बात कहा आप बाकाइदा सब को बताएं कि हमारा गुर्प मादमियात के तलाश के लिए तवील अर्से के लिए नकामों जा रहा है क्योंकि हूँ सकता है कि करनल फरीदी और अली इम्रान दोनों के या किसी एक के उस डेविट के इलावा दीगर जराय भी मालूमात किये हो उन्हें भी इस तरह डाज दिया जा सकता है कार्बन ने कहा अरे तुम ठीक के रहे हो चंद घंटों से कोई ज्यादा फर्ग भी नहीं पड़ता ओके फिर तुम क्यारी करो अब ये सारा काम तुमने हुट करना है तुम्हारी और तुम्हारी गूप के साथ मैं और डाक्टर आर्थर होंगी डाक्टर आर्थर को इसलिए साथ ले जाना जरूरी है कि वो सर्बे के तुरा उस Speech चुका है और इस सारे इलाके से अच्छी तरह हम वाकिफ भी है मादाम ने फैसला को उन लहजे में कहा ओके मादाम आप डाक्टर आर्थर को तयार करें और वो बम और कैपसूल भी ले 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 हम आज रात को रवाना हो जाएंगे बाकी ग्रूप में इस बात की मशूरी आपका काम है कार्बन ने शराब के आहरी गूर्ण अलक में उन्डेल कर हाली बोतल नीचे पड़ी बासकेट में उच्छालते हुए कहा और फिर फूसी से उड़कडा हुआ इसकी फिक्र ना करो ये सब हो जाएगा मादाम ने सर हिलाते हुए कहा और कार्बन सलाम करके मुणा और तेजी से दर्वादा खुड कर बाहर निकल गया इमरान जैसे ही दानिच मजल के आपरेशन डूम में दाहल हुआ इहत्रावन उटते हुए ब्लैक जीरो के चेहरे पर बहुत बुरी हबर है इमरान साहब आपको मैंने बेहत तराश करने की कोशिश की मगर आप ना जाने कहां थे इमरान के बोलने से पहले ये ब्लैक जीरो बूल उठा उसका लहज़ब इंदाए मुतवखिश था क्या हुआ क्या तुम्हारी दानिश को फफूली लग गई है इमरान ने मू बनाते हुए कहा बटाम पहाडी पर बमों से हमला किया गया है वहां मुझूद पाकीश और सागा लैंड दोनों के माहिरीन और रमले को मोत के घाट उतार दिया गया है बलेक जीरों ने होन चबाते हुए कहा क्या क्या के रहे हो इमरान बलेक जीरों की बात सुनकर महावरतन नहीं बलकि हकीकतन उचल पड़ा अभी सर्सल्तान का फोन आया तो नहोंने बताया कि सेक्रेटी वजारत इमादिया डाक्टर आशिक ने नहीं रिपोर्ट दी है कि वहां कान खोले उससे जमूर निकालने के तैयारियों के सिल्सले में पाकिशा के माहिरीन और दीगर अमले का कैम्प लगाया गया था डाक्टर रजा भी शदीद जहमें हुए और बेहोश होगे जब उन्हें होश आया तो उन्होंने अपने गिर्द एक एक्रीमेंट और तो 11 बारें दाही होफनाग शकलों वाले एक्रीमेंट को देखा देख रहे थे और इसे जिन्दा देखते उसे गूली माद देते डाक्टर रजा रजा ने सांस रोक लिया उनके उपर चुके कैम्प का मलबा बढ़ा हुआ था इसलिए शायद उनकी सिर्फ शकल देखकर वो लोग आगे बढ़के जब वो सब वहां से चले गए तो डाक्टर रजा शदीद जहमी हालत में रिंगता हुए मलबे से बाहर निकले और फिर उन्होंने जेब में मुझूद फिक्स्ट फिक्फेंसी ट्रांस्मीटर पर इस सारी वारदाद के इतला दी इतला के दुरान ही उन्हों की आवाद रूप की जबके ट्रांस्मीटर आफ ना हुआ उसका मतलब था कि वो दुराने गुफ्तगो ही हलाक हो चुगे थे डाक्टर आशिक से चुक्कि आपने बतोर एक्स्टो इस सिल्स्ले में बाचीत की थी और इसकी इसे फ़ा बे उन्हों ने सरसल्ताद के धरिया हमें भीजवाय से दुर्जाओर थी उसलिया उन्हों नहों नvalsांते ईतला सरसल्ताद को दी थी कि मादाम काइट अपने ग्रूप के साथ निकामों चली गई है उस औरत के हवाले से तो यही जाहिर होता है कि यह लाद मन मादाम काइट और उस ग्रूप का आदमी होगा इम्रान ने कुर्सी पर बैट वें था इस सनीरा लहजे में कहा हो सकता है उन्हें चेकिंग का शक पड़ गया और वो डाश देने के लिए पहले निकामों गए हो फिर वहां से जहां आ गए हो लेकिन वो इस तरह फारिंग करने के बाद क्या हासिल कर लेंगे अभी तो कान बंद है उसे खोलना फिर उसमें से लोगासा या जमूर्द निकालना हासा पेचिता दुश्वार और वक्तलब काम है ब्लैक जिरो ने कहा करनल फरीदी की सितला के बाद उसके बीचे ब्लैक सेंडर काम कर रही है नामुम्किन भी मुम्किन हो सकता है बारहाल मैंने वहां वक्तना इसी जोन का बंद बस्तो करा दिया था इम्रान ने उन्चे बाते हुए कहा उसके साथ है उसने तेजी से टेलीफोन का रेसीवर उठाया और तेजी से नमबर डाहल करने शुरू कर दिये हार्ट स्टोन जाता होती ही रेसीवर से करनल फरीदी के मखसूस आवास तुनाई दी रेम्रेंड भी हार्ट स्टोन ही होता है लकिन इस हार्ट स्टोन पर पतंगों ने हमला कर दिया है फरीदी साहब इम्रान ने संजीदा लहजे में कहा रेम्डन पर पतंगों ने हमला क्या मतलब करनल फरीदी ने हरत भरे लहजे में कहा पतंगे वो नहीं जो बेचारी रोशनी पर जान निशावर करते रहते हैं बलकि ये पतंग की जमाएं वही पतंग जो हवा में उड़ती है और बोकाटा के नारों पर रक्स करती है इम्डान ने कहा ओ, मैं समझ गया तुम्हारा मतलब है कि जमूर्ट के कान पर मादाम कार्ट की ग्रूप ने हमला कर दिया है ये कैसे हो सकता है? तुमने तो हुदी कहा था कि मादाम कार्ट ग्रूप लेकर निकामों चले गई है करिनल फरीदे का लेज़ा यकला हतिदा इससे लीदा हो गया रिपोर्ट यही मिली थी अब दो सूटें हो सकते हैं कि या तो महबरों ने रिपोर्ट रिपोर्टिंग अलगी है या फिर उन लोगों ने डाच दिया है जाहिर यही है कि वो निकाम हो जा रहे हैं पिर वहां से सीधी यहां आ गए और वारदात कर डाली इम्रान ने मू बनाते हुए कहा हुआ क्या है तफसिल बताओ करनल फिरीदी ने पूशा और इम्रान ने बलेक जिरो से मिलने वाली तमाम रिपोर्ट अफसिल से बता दी ओ वरी बैड इसका मतलब है कि हमसे कोता ही हुई हमने उस ग्रूप को एहमियत नहीं दी वरना वो लोग ऐसा ना कर सकते करनल फिरीदी ने इस पार्ट लेज़े में कहा हाँ वाकर करनल फिरीदी बारहर इस ग्रूप में यकिनन कान से लोगासा निकालने के लिए बाकारदा प्लैनिंग किया है और इस प्लैनिंग के तहती यहां पे आए है लाजमन ये पाकिशा के रासे बटाम पहुंचेंग होंगे वरना अगर ये सागालेंड के रासे वहां जाते तो तुम्हान ब्लैक फोर्स उन्हें चेक कर लेती और पाकिशा के रासे वहां पहुंचने का मकस्द यही हो सकता है कि ये लोग लोगासा लेकर वापिस पाकिशा के रासे जाने की बजाए सागालेंड के रासे वरार होंगे इम्रा ने इंतहा इसे नीदा लहजे में कहा क्यों इस हैयाल की बज़ा करनल फिरीडी ने पूछा अगर उनके ये प्रैनिंग ना होती उनको मालूम है कि इस कतलो वारत के नेतिजे में पाकिशा के हकान चौंक पड़ेंगे और अगर ये वापिस होए तो फिर लाजमन गिरफतार हो जाएंगे और उन्हें ये भी इतला होगी कि कान कोलने के लिए जो कैम्प लगाया गया है वो पाकिशा के इलाके में